Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम पढ़ेंगे डिजाइन ऑफ रिटेनिंग वॉल्स। कौन सी वॉल? Cantilever retaining wall. ये डीसीएस का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हम अच्छे से डिजाइन करेंगे, कोई भी पार्ट्स में नहीं होगा, ये एक ही पार्ट है। वो तो आपको बाहर टाइम से लग गया पता होगा कि डेढ़ घंटा या दो घंटे की वीडियो बनेगी, मैं पार्ट्स में नहीं करूंगा। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो रिटेनिंग वॉल की अगर आपको डेफिनेशन नहीं पता, मैं तब भी आपको एक बार बता देता हूँ क्या होता है, क्योंकि मुझे ना थोड़ी सी आपको थ्योरी करवानी पड़ेगी ताकि मुझे ना आगे आपको समझाने में इजी रहे, ठीक है ना। तो देखो रिटेनिंग वॉल क्या होता है, एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है। देखो वैसे तो एक सिंपल ऐसे एक वॉल होती है, ठीक है, हम एक स्ट्रक्चर बोल देते हैं जिस जिसका प्राइमरी जो हमारा पर्पस होता है ना वो होता है रिटेन करना, कोई भी दो मटेरियल को एक साइड पे कर ले चाहे दोनों साइड पे कर ले, ठीक है। कैसे, अब मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, एक स्विमिंग पूल का देता हूँ। जैसे स्विमिंग पूल है, एक स्विमिंग पूल हम ऐसे होता है ना, तो देखो अब जो ये वॉल है, देखो एक तरफ से पानी को वो कर रही रिटेन कर रही है, ठीक है, और एक तरफ वो सॉइल को भी कर रही है, तो दोनों जगह को ये कर रही है ना, दोनों फेस पे कर रही है, तो इसे हम रिटेनिंग वॉल कहते हैं। ये तो आपको डेफिनेशन पता चल गई, ठीक है। अब देखो cantilever retaining wall क्या होता है। देखो cantilever retaining walls are economical up to three metre to six metre of height, ठीक है। अब देखो बनती कैसे कैंटिलीवर वॉल, मैं बताता हूँ आपको। देखो एक ऐसे, एक ऐसे, ये ऐसे, इसको वर्टिकल स्टेम कह देते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है देखो तीन मीटर से और छह मीटर के बीच बीच में आप cantilever retaining wall ले सकते हो, इस लाइन का ये मतलब है, ठीक है ना। देखो अब छह मीटर से ऊपर चलेगी तो हमारे काउंटर फोर्ट आता है। रिटेनिंग वॉल बहुत तरह की होती है, gravity, crib, anchored, gabions, cantilever होगी, एक काउंटर फोर्ट होगी। तो हम दो ही पढ़ते हैं, कैंटिलीवर और काउंटर फोर्ट। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हर एक पढ़ेंगे। अभी कैंटिलीवर है तो इसका लिंक आपको काउंटर फोर्ट का भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखो अब ये economical up to three metre और सिक्स मीटर होता है, सिक्स मीटर से ऊपर चलेगी तो हमारी काउंटर फोर्ट होती है, ठीक है। ये बात आपको समझ आ गई। अब आते हैं cantilever retaining wall consist of three parts. तो ये तीन पार्ट्स में होते हैं, कौन से कौन से? वर्टिकल स्टेम, वर्टिकल स्टेम हमारा ये होता है, देखो ये स्टेम हो जाती है हमारी, हील, हील ये हो जाती है, और हमारा टो ये हो जाता है। देखो अब जो हील और टो है ना, एक तरह का बेस स्लैब भी हम इसे बोल देते हैं। अगर आप इसको कलेक्टिवली बोलना चाहोगे तो आप बेस स्लैब भी बोल सकते हो। हम आगे ये चीजें यूज करेंगे ना, इसलिए मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। अब देखो टो और हील में आपको डिफरेंस कैसे पता चलेगा कि सर आप पूछ सकते हो ना कि सर ये हील हम ये भी ले सकते थे, टो ये भी ले सकते थे, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता है। हील हमेशा वहीं पे लेनी होती है, हील वो जगह होती है जो कि ना हमारे बैक फील के अंदर आती है। अब देखो बैक फील ना हमारे मतलब कि बैक फील जो हमारी जहाँ पे हमारी सारी सॉइल है, सॉइल है ना ये सारी हमारी यहाँ पे सॉइल होगी, ठीक है। बैकफिल देखो, backfill is the material retained by retaining wall, ठीक है। सॉइल भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, पानी भी हो सकता है। तो जो उसके नीचे जो चीज आती है ना उसे हम हील कहते हैं। और टो तो आपका सिंपल दूसरी साइड है ही पार्ट, ठीक है ना, टो बेस का पार्ट है, ठीक है। हील आपको पता चल गया, हील आपको कहाँ लेनी है, टो कैसे लेना है। और बैकफिल बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, क्या है, is the material retained by retaining wall, ठीक है। मुझे लगता है इतनी इंट्रोडक्शन बहुत है आपको cantilever retaining wall की। अब सीधा हम क्वेश्चन शुरू करते हैं ताकि आपको अच्छे से पता चलते कैसे हमारा डिजाइन होता है cantilever retaining wall.
तो देखो ये आ गया हमारा क्वेश्चन। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ कि ना ये जो मैंने क्वेश्चन करा है ना ये सबसे हटकर हो। आप कोई भी यूट्यूब पे किसी और का भी देख सकते हो कंटेंट हमारा रिटेनिंग वॉल पे, ये थोड़ा सा हटके होने वाला है क्योंकि इसमें मैंने हर चीज के आपको थंब रूल दिया है, ठीक है। कोई फॉर्मूला ज्यादा नहीं, मतलब फॉर्मूला ही है उसको मैं थंब रूल के बेसिस पे आपको समझाऊंगा। जो भी मेरा ब्लू पेन से ऐसे लिखा होगा ना वो सारे थंब रूल्स है, वो आपको याद करना है, वो आपको इजी कर देंगे। सारा रिटेनिंग वॉल बहुत ही इजी हो जाएगा आपके लिए। कहाँ पे मैं आपको फॉर्मूले करवाता जाता है कि यहाँ से ये आए, यहाँ से आए, मैंने आपको थंब रूल दे दिया, बहुत ही ईजी रहेंगे, ठीक है। दूसरी बात यह है कि इसमें कोई कोड वगैरह यूज नहीं होगा, ना ही I S four five six, ना ही कोई और ए सी आई, कुछ भी नहीं यूज होगा। ये सारा कुछ प्रैक्टिकल और कोड्स को मिला के थंब रूल्स बने हैं, तो कुछ भी गलत नहीं होगा आपका, ठीक है ना। लेकिन थोड़ा सा हटके कराने वाला हूँ मैं। तो देखो क्वेश्चन से शुरू करते हैं। Cantilever retaining wall is required to retain earth 3.8 metre high above the ground level, ठीक है। देखो अब मैं अगर बोलूँ तो आपको देखो एक हमारी कैंटिलीवर वॉल में ऐसे बनाता हूँ, देखो एक ऐसे, ये ऐसे, एक ऐसे बनती है, ठीक है, ऐसे स्लाइडिंग में बनती है। देखो अगर आप पूछोगे स्लाइडिंग क्यों होती है, देखो अगर आप बस में ट्रेवल करते हो तो आपको पता है अगर आपकी दोनों टांग ऐसे सीधी होती है तो आप इम्बैलेंस होते हो, तो आपको एक टांग ऐसे टेढ़ी करके रखनी पड़ती है, मतलब कि आगे को स्टेप करके रखना पड़ता है। तो वही चीज है स्टेबिलिटी के लिए, वो भी हम आगे निकाल लेंगे कैसी चीजें होती हैं। अब इन्होंने कहा कि 3.8 metre high above the ground level, तो देखो ग्राउंड लेवल में क्या है तो यहाँ पे है, ठीक है, ये हमारा ग्राउंड लेवल है, तो यहाँ से यहाँ तक हमारी 3.8 मीटर हाई हमारी cantilever retaining wall है। The backfill surface inclined at angle 15, तो देखो इन्होंने कहा कि 15 डिग्री हमारा विद हॉरिजॉन्टल हमारा ये बैकफिल है, ठीक है। And the has a unit weight of 18 kilometre per metre cube, तो जो यहाँ पे सॉइल है उसका यूनिट वेट कितना है, 18 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। ये मैंने छोटा सा डायग्राम इसलिए बना रहा हूँ ताकि बस आपको एक बार कंफर्म हो जाएगी क्वेश्चन हमारा क्या है। वैसे मैं अच्छे से आपको करवाऊंगा आगे। And an angle of internal friction of 30 degree, ठीक है। The exposure condition is moderate, तो मॉडरेट कंडीशन हम लेके चलेंगे। Assume that the SBC, तो एसबीसी हमारे क्या soil bearing capacity of soil is 150 kilometre per metre square and that the coefficient of friction between the soil and concrete is 0.5। तो हम देखेंगे आगे कहाँ पे होता है, मैं यहाँ पे नहीं सारी चीजें समझाऊंगा आपको। डिजाइन आरसी वॉल, तो देखो आपको लग रहा है कि मैं बहुत जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ ताकि हमारा टाइम कम हो और समझाओ मैं ज्यादा पाऊँ आपको, ठीक है। अगर आपको लगता है मैं बहुत जल्दी कर रहा हूँ तो आप थोड़ा सा रिवाइंड करके देखते रहना, या फिर आप टाइम भी आप स्लो कर सकते हो अपना देखने का। तो देखो अब सबसे पहले आपको पता है हम गिवन लिखते हैं, तो गिवन लिख लेते हैं। देखो गिवन हमारी हाइट क्या है 3.8 मीटर, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आपको 3.8 मीटर दिया हमने लिख ली, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा डेल्टा कितना हो गया 15 डिग्री। हमने देखो डेल्टा से हमने क्या बोला, बैकफिल सरफेस का जो हमारा एंगल है वो हमारा 15 डिग्री हो गया, ठीक है। यूनिट वेट हमने 18 किलोमीटर पर मीटर क्यूब लिख लिया। देखो फाइव हमारा क्या 30 डिग्री, जो कि हमारा क्या है एंगल ऑफ इंटरनल फ्रिक्शन, ये भी हम देखेंगे कहाँ पे हमारा यूज होगा, ठीक है। एसबीसी हमारा देखो क्यू ए क्या हो गया 150 kilometre per metre square. Mu हमारा यहाँ पे क्या हो गया 0.5, जो कि हमारा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन था। एम ट्वेंटी और एफ ई फोर वन फाइव हमने एज्यूम कर लिया, क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ, अगर दिया होता तो हम वो ले लेते।
तो देखो अब सबसे पहले आता है हमारा step one, determine the depth of foundation. देखो आपको ये चीज तो बता दी कि ग्राउंड लेवल से ऊपर तो आपको दिया है, ये सारे स्टेप्स आपको याद करने पड़ेंगे और हर एक में पर्टिकुलरली यही सारे यूज होते हैं, ठीक है, कोई भी स्टेप आगे पीछे नहीं होगा। तो देखो अब 3.8 मीटर तो हमें ऊपर से दी हुई है, लेकिन हमें तो भाई सारी स्टेबिलिटी निकालनी है, सारी डिजाइन करनी, तो डिजाइन तो हमारी हील स्लैब भी तो होगी ना, ये जो हमारी स्लैब होती है बेस स्लैब, ये भी तो हमारी डिजाइन होगी। तो हमें तो देखो ये पूरी चाहिए, ये पूरी हाइट चाहिए। तो ओवरऑल डेप्थ निकालने के लिए देखो आपको ग्राउंड लेवल से नीचे तक की डेप्थ चाहिए ना सारी, तो वो ये determine the depth of foundation. इसको हम फाउंडेशन ही कहते हैं, जो भी हमारी सॉइल के नीचे हम जो भी हम कंस्ट्रक्शन करते हैं उसे फाउंडेशन एक तरह का कह देते हैं, ठीक है, स्टेबिलिटी के लिए। तो ये हमारी फाउंडेशन होगी। अब इसकी डेप्थ निकाल लेते हैं, इसकी डेप्थ निकल गई प्लस ये, तो हमारी ओवरऑल डेप्थ आ जाएगी। देखो determine the depth of foundation, तो डेप्थ का देखो ये थंब रूल है। देखो अब मैं यहाँ पे पहले लिख देता हूँ, ये हमारा थंब रूल है, कौन सा, फर्स्ट। एक बार हम ऐसे थंब रूल भी चलो नेम करते चलते हैं कि ये हमारा फर्स्ट है। तो फर्स्ट थंब रूल हमारा क्या बोलता है, डेप्थ का है, कौन सी डेप्थ ऑफ फाउंडेशन क्या बोलती है, देखो क्यू ए मतलब ये S B C of soil divided by unit weight of soil, bracket में one minus sine phi divided by one plus sine phi का होल स्क्वायर, ठीक है। साइन फाई हमारा यहाँ पे थर्टी डिग्री है, ठीक है, तो ये हमारा थर्टी डिग्री आपका यहाँ पे देखो वही आ गया इंटरनल फ्रिक्शन ऑफ सॉइल, ठीक है, an angle of internal friction, तो ये हमारा एंगल ऑफ इंटरनल फ्रिक्शन आ गया, तो डेप्थ का ये आपका ऐसे आ गया, ठीक है। अब सिंपल आपको यहाँ पे वैल्यूज बननी है, तो आप याद तो ये कर ही सकते हो ना, ये आराम से आपका ये हमारा थंब रूल बहुत ईजिली आपको याद हो जाएगा। एक से दो बार आप घर पे प्रैक्टिस करोगे ना, आप ये क्वेश्चन करना, आप सुन रहे हो तो साथ साथ में रजिस्टर पे लिखते भी जाना ताकि आपको इजी रहे और बार बार वीडियो ना देखने। देखो मैं व्यूज का भूखा नहीं हूँ कि आप मुझे व्यूज दो, एक बार आपने देख ली, रजिस्टर पे लिख ली, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई अगर आपको स्टेप नहीं समझ आया तो आप दोबारा से वो देख सकते हो। पार्ट देखो वन फिफ्टी बाई एटीन, ठीक है, एस बी सी आपका वन फिफ्टी था, ये हमारा गामा एस हमारा 18 kilo newton per metre cube था, ठीक है ना, यूनिट वेट, ब्रैकेट में one minus sine thirty degree, one plus sine thirty degree, ठीक है, साइन थर्टी डिग्री इसका square is equal to zero point nine three metre, ठीक है। अब तो ये तो हमने डेप्थ एक निकाल ली, ठीक है। अब देखो अब हमें थोड़ा सा ना अडॉप्ट भी करनी होती है कि थोड़ी सी ऊपर नीचे भी हम ले सकते हैं, ये आप पर है, डिजाइन तो आप कर रहे हो, ठीक है, उन्होंने कोई बंदिश नहीं दी होती कि आप डिजाइन ऐसे करो या वैसे करो, ठीक है। तो हमने 0.93 मीटर आपको हमने डेप्थ एक बार निकाल ली, ठीक है। अब देखो इससे कम तो नहीं ले सकते आप, इससे कम मत लो, इससे हमेशा ज्यादा ही लो। तो देखो मैंने देखा कि 3.8 मीटर हमारी ये है वैल्यू है हमारी, ठीक है, हाइट है, तो मैंने ना कुछ ऐसी वैल्यू ले ली ताकि हमारी ओवरऑल एक पूरी एक यूनिट वन में बन जाए। जैसे कैसे देखो 3.8 थी ना, तो मैंने कहा एज्यूम डेप्थ 1.2 मीटर, तो मैंने ये ना 1.2 मीटर ले ली, ये 1.2 मीटर ले ली, तो हमारी ओवरऑल कितनी होगी, 5 मीटर होगी ओवरऑल डेप्थ, या फिर ओवरऑल हाइट कह दो 3.8 प्लस 1.2 is equal to 5 metre. तो मैंने कुछ ऐसी वैल्यू ली ताकि मेरी ये जो पूरी है ना ये राउंड ऑफ में बन जाए, 5 मीटर में बन जाए, ठीक है, कोई पॉइंट्स में ना रहे, अगर पॉइंट्स में नहीं तो बहुत ही गंदी कैलकुलेशन हो जाएंगी आगे। तो आप ऐसी ही ट्राई करना कि अगर देखो आपको यहाँ पे थ्री दिया होता तो मैं सिंपल यहाँ पे वन ले लेता, ठीक है, वन पॉइंट टू ना लेता तो वन ले लेता, अगर थ्री पॉइंट फाइव होता तो यहाँ पे मैं वन पॉइंट फाइव ले लेता, तो ऐसे ईजी रहता थोड़ा सा, ठीक है। तो ये देखो ऐसे हमारा ओवरऑल डेप्थ हो गया, तो ये हमारा स्टेप वन हो गया। अब हम चलते हैं स्टेप टू पर। तो देखो ये आ गया हमारा step two, select the initial sizes. तो ये सारा थंब रूल से भरा हुआ है, अगर आपको ये चीजें याद है तो आप आगे क्वेश्चन कर पाओगे, नहीं तो आप कुछ नहीं कर पाओगे इसके आगे, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो सिलेक्ट द इनिशियल साइजेस, तो ब्लू ब्लू से जो मैंने लिखा हुआ है वो सारा हमारे थंब रूल्स है। तो देखो सबसे पहले क्या आता है, देखो विड्थ ऑफ फुटिंग। तो जैसे अगर मैं एक रफ सी डायग्राम बनाया तो ताकि आपको और अच्छे से समझ आ जाए। तो देखो मैं रफ सी एक अच्छी सी बड़ी सी बनाया तो ताकि आपको ना अच्छे से समझ आ जाए, फिर इसको हम फेर भी कर लेंगे। तो देखो ऐसे हमारा बन गया। अब मैंने कहा विड्थ ऑफ फुटिंग, तो सबसे पहले विड्थ ऑफ फुटिंग हमारी देखो क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी, बेस हो जाता है एक तरह का ना, बेस स्लैब की आपका निकालना है, ठीक है, विड्थ। देखो आपने बी निकाली, ये हमारा बी हो जाएगा। तो बी आपका देखो क्या है हमारा thumb rule zero point five H to zero point seven H, मतलब कि इसके बीच में वाली वैल्यू ले सकते हो आप, कोई भी ले सकते हो। तो एच यहाँ पे क्या था हमारा ओवरऑल डेप्थ जो अभी हमने निकाला है। तो देखो जीरो पॉइंट फाइव इंटू में five to zero point seven into में फाइव, ठीक है, ये हमारा थंब रूल है विड्थ ऑफ फुटिंग के लिए, ये इस चीज के लिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमारा two point five to three point five आया, तो आप इसकी बीच वाली वैल्यू कोई भी ले सकते हो। देखो टू पॉइंट सेवन भी ले सकते हो, two point eight, two point nine, two point sorry फिर थ्री आया था, three point one, three point two, लेकिन मैंने तो कहा कि भाई हमारे एक फ्रैक्शनल यूनिट रखते हैं, मतलब कि नॉर्मल यूनिट, तो मैंने एक थ्री मीटर ले ली, ठीक है, nine point three point two, nine point three point three. तो देखो यहाँ मैं लिख सकता हूँ थ्री मीटर, ठीक है, ये हमारी अडॉप्ट आ गई। अडॉप्ट ये चीज लिखनी है क्योंकि आपने अडॉप्ट करी है, तो अडॉप्ट बी कर लो थ्री मीटर। तो देखो अब नेक्स्ट आता है, देखो थंब रूल आता है हमारा विड्थ ऑफ हील। तो अब हील का विड्थ निकालना है, व्हील हील का क्या होता है, ये हमारी हील है क्योंकि बैक फील के नीचे आती है, ये आपको अभी मैंने समझाया, तो ये हमारी ऐसे बैक फील लग रही है ना यहाँ पे पंद्रह डिग्री पे, तो ये सारी जो हमारी बैक फील है तो उसकी यहाँ पे आ रही है। अभी अडॉप्ट अब अडॉप्ट करने हमें हील की डायमेंशन, तो विड्थ ऑफ हील क्या है जीरो पॉइंट फाइव इंटू बी। तो देखो अगर आपको विड्थ ऑफ फुटिंग ही नहीं अगर निकालना है, अगर आपको ये थंब रूल ना याद हुआ तो आप ये नहीं निकाल सकते, फिर उसके बाद आगे नहीं निकाल सकते। इसलिए मैंने कहा था कि अगर आपको ये चीज नहीं याद हुई तो आप डिजाइन ही नहीं कर सकते। तो देखो विड्थ ऑफ हील आपको निकालेगा zero point five into B, B आपने देखो अडॉप्ट बी थ्री मीटर लिया था, जीरो पॉइंट फाइव इंटू बी आपने करा था अडॉप्ट वन पॉइंट फाइव, ठीक है। वैसे ही वन पॉइंट फाइव ही रहती है, फिर भी हमने अडॉप्ट वन पॉइंट फाइव ही करी। देखो हम यहाँ पे वन पॉइंट फाइव मीटर ले सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे one five double zero M M भी ले सकते हैं। एम एम में लिखना है, मीटर में लिखना है, आप पर है। तो देखो अब आता है थिकनेस ऑफ बेस स्लैब। तो थिकनेस ऑफ बेस स्लैब क्या हो जाएगी, देखो ये चीज हो जाएगी, ठीक है, थिकनेस ऑफ बेस स्लैब, ये स्लैब है ना पूरी बेस स्लैब। तो देखो थिकनेस ऑफ बेस स्लैब क्या कहती है, एच बाई ट्वेल्व। वैसे तो ना इसका दो है, इसका क्या बोलते हैं हमें, हमें बोलते हैं कि H by twelve to H by sorry H by fifteen to H by twelve, ठीक है। लेकिन मैं तो भाई मानता हूँ कि यार आप बड़े से चलो, ठीक है, एच बाई फिफ्टीन तो कम कर देता, लेकिन जो एच बाई ट्वेल्व है वो बड़ा होएगा, ठीक है, बड़ी वैल्यू तो आपको पता नहीं सारी फ्रैक्शंस। देखो मैं तो कहता हूँ कि एच बाई ट्वेल्व ही लिख लो नॉर्मल, ठीक है, एच बाई ट्वेल्व पे जो भी आया उसका आगे पीछे कर लेना और आप ले सकते हो, अडॉप्ट कर सकते हो वैल्यू। तो देखो थिकनेस ऑफ बेस स्लैब हमारी क्या है, एच बाई ट्वेल्व। तो ये हमारा एक नया थंब रूल आ गया। तो थिकनेस ऑफ बेस स्लैब क्या होगी, एच बाई ट्वेल्व। एच यहाँ पे याद रखना ओवरऑल डेप्थ है, देखो फाइव थाउजेंड बाई ट्वेल्व आता है, देखो फोर वन सेवन, ठीक है, फोर वन सेवन आ गया। अब मैंने अडॉप्ट कर ली फोर ट्वेंटी, ठीक है, क्योंकि बहुत पास है, ठीक है, फोर वन सेवन से फोर ट्वेंटी भी कोई गलत नहीं है, आप फोर हंड्रेड भी ले सकते थे, ठीक है, फोर टेन भी ले सकते थे, आप पर है। तो मैंने अडॉप्ट करी फोर ट्वेंटी, तो देखो यहाँ पे फोर ट्वेंटी ये एम एम में कर दी, ठीक है, फोर ट्वेंटी एम एम ये आपको समझ आ गया, हमारी थिकनेस ऑफ बेस स्लैब आ गई, ठीक है। अब ये चीज होगी, अब और निकालते हैं। अब thickness of stem at base, ठीक है, thickness of stem at base बोला है, तो बेस मतलब ये वाली थिकनेस हो जाएगी, ये आपको पता है स्टेम है, ये मैंने आपको बता दिया वर्टिकल स्टेम है, तो थिकनेस ये वाली बेस की बतानी है, तो वो भी क्या है एच बाई ट्वेल्व, ठीक है, वो भी इसका भी यही थंब रूल है कि एच बाई फिफ्टीन डिवाइडेड और एच बाई ट्वेल्व, ठीक है। तो मैंने वही करा, एच बाई ट्वेल्व करा तो वही आना था यहाँ पे फोर वन सेवन, तो यहाँ पे आपका क्या आ गया फोर ट्वेंटी आ गया। तो सिंपली हम यहाँ पे फिर क्या लिख देंगे फोर ट्वेंटी एम एम, ठीक है। अब आपकी ये भी आ गई। अब देखो अब thickness of stem at top कह रहा है, ये क्या मतलब हुआ एट टॉप मतलब कि यहाँ पे इसकी देखो कम आएगी, ये तो आपको प्रैक्टिकली पता चल रहा है ना आंखों से कि यार ये तो कम आएगी, मतलब ऐसे को जा रही है ना, ऐसे को नैरो हो रही है ना, तो मतलब फोर ट्वेंटी से तो कम आएगी, ठीक है। लेकिन इसका थंब रूल देखो सबका अलग अलग होता है, कोई कहता है यार आप हाफ ले लो, कोई कहता है यार आप वैसे ही आप देख लो प्रैक्टिकली क्या लेने है आपने, जैसे चार सौ बीस है थोड़ी सी कम कर लो, तीन सौ ले लो, ढाई सौ ले लो, कुछ ऐसा चलता है। लेकिन मैंने जो अपना थंब रूल बनाया हुआ है और वो मैं आपको बता रहा हूँ क्या है, thickness of stem at top approx क्या ले लो, टी बेस, जो हमारी thickness at base of stem निकली है डिवाइड बाय टू, ठीक है, अप्रॉक्स लेनी है, इक्वल टू भी नहीं कह रहा मैं, अप्रॉक्स इक्वल टू आप पर है, अप्रॉक्स कर दिया मैंने। तो मतलब जैसे टी बेस हमारी यहाँ पे क्या निकली थी देखो स्टेम की फोर ट्वेंटी, ठीक है, फोर ट्वेंटी निकली थी, मैंने कहा डिवाइडेड बाय टू अप्रॉक्स वैल्यू लेनी है। देखो डिवाइड बाय टू करोगे तो आपको टू वन जीरो आती है, टू वन जीरो वैल्यू आएगी ना, देखो डिवाइड बाय टू करोगे, लेकिन मैंने टू हंड्रेड एम एम ले ली, इसलिए मैंने यहाँ पे अप्रॉक्स दिया। ये भी आपको कोई बताएगा नहीं, ये सिर्फ मैं बता रहा हूँ आपको कि ये हमारा थंब रूल इसके लिए आता है। तो thickness of stem at top हमारी देखो यहाँ पे क्या हो जाएगी टू हंड्रेड एम एम, ठीक है, ये भी आ गई। सिर्फ अब एक चीज रहेगी, क्या रहेगी, हाइट ऑफ स्टेम, ठीक है, हाइट ऑफ स्टेम रहेगी। तो देखो हाइट ऑफ स्टेम क्या होगी, देखो H overall depth minus T base stem, ठीक है, minus T base stem, sorry stem बोल गया मैं यहाँ पे, यहाँ पे ना गलत हो गया थोड़ा सा, यहाँ पे मुझे यहाँ पे क्या लिखना चाहिए, बेस स्लैब लिखनी चाहिए, बस बेस ही लिख देता हूँ मैं यहाँ पे सिंपल, थिकनेस ऑफ स्टेम नहीं आएगा यहाँ पे, वही मैंने वही बेस तो लिखना था, आगे गलती से स्टेम लिख दिया, ठीक है। तो ये हमारा स्टेम ऐसे कट हो जाएगा, ठीक है, H minus T base, thickness of base हमारी फोर ट्वेंटी है, ठीक है। ओवरऑल हमारी कितनी आई थी, फाइव आई थी, ठीक है, ओवरऑल हमारी फाइव मीटर थी, तो फाइव मीटर से अगर आप मतलब फाइव थाउजेंड हो जाएगा एम एम में, तो फाइव थाउजेंड में से अगर आप निकालोगे फोर ट्वेंटी, ठीक है, फोर ट्वेंटी निकालो तो फोर फाइव एट जीरो आई थी, जो कि हमारी four five eight zero M M आ जाएगी, जो कि हमारी क्या आती है हाइट ऑफ स्टेम, ठीक है। सारा कुछ निकल गया, ठीक है, ये सारा कुछ निकल गया। यहाँ पे हमारा वो था क्या बोलते हैं ग्राउंड लेवल, तो यहाँ से हमारी क्या है वन पॉइंट टू थी, मतलब कि one two double zero M M, ठीक है। ये सारी चीज निकल गई, ठीक है, ये सारी चीज निकल गई। अब थोड़ा सा ना फेयर डायग्राम कर ले, तो अभी चुटकी मारते हैं फेयर हो जाएगा, तो चुटकी मारी तो ये हो गया फेयर हमारा, ठीक है। अब देखो सारा कुछ मैंने अच्छे से वही लिखा है ना, देखो वन टू डबल जीरो, चलो एक एक स्टेप, चलो यार मैं नहीं करता, टाइम वेस्ट होएगा थोड़ा, तो आप देख सकते हो सारी चीजें, ठीक है। तो वही वही देखो मैंने टो लिख दिया, ही लिख दिया, स्टेम लिख दिया, तो वही टू हंड्रेड हमारी एट टॉप आ गई, देखो two hundred at top, four twenty at base, ठीक है। अडॉप्ट फोर फाइव एट जीरो हमारी ये आ गई, ठीक है। वर्टिकल स्टेम की हमारी height, thickness of base slab आपकी देखो क्या आई थी फोर टू जीरो, तो four two zero. Adopt one point five width of heel आया था हमारा, तो one five double zero. Adopt B आया था हमारा थ्री मीटर, तो हमारे थ्री थाउजेंड एम एम हो गया, ठीक है। ये सारी चीजें तो होगी, ठीक है। लेकिन आप पूछोगे सर आपने कहा था कि हम तो इसको फेयर कर रहे हैं, तो आप ये डब्ल्यू कहाँ से ले आए? तो देखो डब्ल्यू हमारे यहाँ पे क्या है, हमारा लग रहा है लोड लग रहा है, लोड ये सारे इनके बेसिस पे लग रहा है, तो ये सारे हम कैसे पता चलेगा, हमारे नेक्स्ट स्टेप में पता चलेगा। तो स्टेप थ्री करते हैं अब। तो ये आ गया हमारा step three, calculate the forces and moments acting on the wall. कौन सी वॉल पे, इस पर जो है ये जो हमने W one, W two, W three ये जो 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 मैंने आपको बताए थे, ये सारे अब लोड्स लग रहे हैं, ठीक है। अब हम इससे फोर्स निकाल लेंगे, फिर मोमेंट्स निकाल लेंगे, फिर हम इसका सम कर लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि पूरे हमारी रिटेनिंग वॉल पे क्या फोर्सेस लग रही है और क्या मोमेंट्स लग रहे हैं। तो देखो अब सबसे पहले मैं अच्छे से आराम से समझाएंगे इसको। तो देखो अब देखो W one, notation W one है, तो ये इन्होंने कहा आइटम फुटिंग, तो मैं कह रहा हूँ सबसे पहले हम फुटिंग की निकाल लेते हैं, फोर्स और मोमेंट, ठीक है ना। तो देखो अब डब्ल्यू वन, देखो ये जो सारी मोमेंट्स लगी हुई है ना, इसकी सीजी पे लगी हुई है, जो भी हम चीज ले रहे हैं उन पे सीजी पे लगी हुई है। कैसे, तो अगर ये फुटिंग है, फुटिंग है ये, तो देखो इसकी थ्री थाउजेंड है, ठीक है, ये थ्री थाउजेंड है, तो इसकी हमने सीजी लिया, तो ये सिंपल थ्री बाई टू हो जाएगा ना, वन पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा। अगर यहाँ से चलेंगे हम, हील से चलेंगे, left left sorry right to left चलेंगे, ठीक है ना, हील से चलेंगे, कभी भी आप टो से मत ले लेना, हील से लेना, ठीक है। तो देखो यहाँ पे डिस्टेंस फ्रॉम हील मीटर में देखो क्या है, three by two, one point five metre, तो ये सेंट्रॉइड है, ये यहाँ पे नहीं दिख रहा आपको, जैसे मैंने मार्क करा ये पॉइंट ये पॉइंट, सेंट्रॉइड नहीं लग रहे, लेकिन ये सेंट्रॉइड से है, मतलब इनकी सीजी से ही है, ठीक है। अब देखो फोर्स, अब देखो फोर्स का अगर मैं आपको पहले एक बता दूं, आपको एक थंब रूल सा दे दूं, वैसे मैं थंब रूल देता ही आ रहा हूँ, तो उसमें क्या है हमारा, देखो area, area into unit weight, ठीक है, यूनिट वेट ऑफ मटेरियल आ जाएगा, ठीक है, यूनिट वेट ऑफ मटेरियल आ जाएगा, ये हमारा इसका थंब रूल है। कैसे, तो देखो अब आइटम है, फोर्स निकालनी है, ठीक है, फोर्स का देखो फुटिंग है, फुटिंग का देखो रेक्टेंगल है, अब रेक्टेंगल का एरिया क्या होएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ होएगा, ठीक है, तो लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है, थ्री थाउजेंड इंटू फोर ट्वेंटी, लेकिन हम मीटर में कर रहे हैं, ठीक है, सारा मीटर में कर रहे हैं, तो देखो three metres length into breadth हमारी क्या होगी जीरो पॉइंट फोर टू मीटर्स, ठीक है, zero point four two into three, ये हमारी एरिया होगी। अब यूनिट वेट देखो कंक्रीट का क्या होता है आपको पता है, ट्वेंटी फाइव होता है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव आपको पता है कंक्रीट का वेट होता है, अठारह हमें सॉइल का गिवन है, तो देखो पच्चीस हमारा हमने मल्टीप्लाई करा एरिया इंटू यूनिट वेट, ठीक है, मटेरियल का, तो हमारा मटेरियल कंक्रीट था तो पच्चीस, तो यहाँ से हमारी फोर्स निकलाई, ये हमारी फोर्स निकलाई। तो अब इसका लेना है सीजी डिस्टेंस फ्रॉम हील, मतलब कि ये सीजी पे तो हमारे पॉइंट्स है, तो हमने हील से डिस्टेंस निकालना है कि हील से हमारा क्या डिस्टेंस है, ये ये हमारे जो जो हमारे लोड्स लग रहे हैं, ठीक है। अब डब्ल्यू वन का देखो सिंपल मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया थ्री बाई टू, ठीक है। थ्री बाई टू हमारा ये आ गया, यहाँ से आपका सी जी हमारा थ्री बाई टू, ये सिंपल इसका डिस्टेंस है हील से यहाँ तक का, ठीक है। अब देखो ये क्या वन पॉइंट फाइव मीटर ऐसे हो गया। अब देखो मूवमेंट क्या है, ये मूवमेंट क्या हो जाएगी, देखो अबाउट होती है, देखो मूवमेंट क्या हो जाएगी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो हमारा मूवमेंट निकला है। आपको पता है ना फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो देखो फोर्स आपकी ऐसे लग रही है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपका ऐसे है, तो वो ये फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा आ जाएगा। तो ये हमने अभी निकाला था, तो अगर मैं आपको इसको मल्टीप्लाई करके भी दिखाता हूँ एक बार आपको प्रूफ हो जाएगा। देखो थर्टी वन पॉइंट फाइव इंटू में क्या आपका वन पॉइंट फाइव क्या आता है फोर्टी सेवन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। ये आपको समझ आ गया। अब देखो ये सारे सेम ऐसे ही होंगे, ठीक है, बाकी सारे ऐसे होंगे। देखो डब्ल्यू टू हमारा रेक्टेंगुलर पोर्शन ऑफ वॉल है, ठीक है, ये हमारे रेक्टेंगुलर पोर्शन का आ जाएगा सिंपल, ठीक है। इसमें क्या आएगा वन पॉइंट फाइव, तो देखो पहले मैं डिस्टेंस बताता हूँ, देखो वन पॉइंट फाइव प्लस अब इसका सीजी, अब इसका सीजी क्या आएगा, देखो ये हमारी ब्रेथ कितनी थी टू हंड्रेड, टू हंड्रेड एम एम थी, ठीक है, two hundred M M by two हो जाएगा, ठीक है। अब मीटर्स में कर दो जीरो पॉइंट टू बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा जीरो पॉइंट वन हो जाएगा तो वन पॉइंट सिक्स आ जाएगा प्लस करके वन पॉइंट फाइव से, तो ये हमारा डिस्टेंस यहाँ तक हो गया, ठीक है। फ्रॉम हील करना है। अब जो हमारी फोर्स लगेगी length into breadth area into हमारी क्या आएगा यूनिट वेट, ठीक है। एरिया हमारा वही लेंथ इंटू ब्रेथ हो जाएगा। देखो जीरो पॉइंट टू हमारी ब्रेथ इंटू लेंथ फोर पॉइंट फाइव eight, तो फोर पॉइंट फाइव एट आपको दिख रहे हैं यहाँ पे हमारी लेंथ है, इंटू यूनिट वेट पच्चीस हमारा कंक्रीट का आ गया, ठीक है। अब दोनों हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी मूवमेंट आ जाएगी, ये हमारी ऐसे मूवमेंट आएगी, तो आप सारे इजीली निकाल सकते हो, ठीक है। ये मैंने आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया है, हम ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे। तो देखो डब्ल्यू थ्री भी आ जाएगा, डब्ल्यू फोर भी आ जाएगा। अब ये जो डब्ल्यू फाइव है ना, इसका थोड़ा सा एक चीज बताता हूँ। देखो आपने देखा होगा मैंने फोर हंड्रेड कहीं पे भी नहीं निकाली, जो हमने इनिशियल साइजेस भी निकाले थे, स्टेप हमारा टू था जिसमें हमने यहाँ फोर हंड्रेड निकाला। ये कैसे आया अब बताता हूँ। देखो यहाँ पे लिखा W five soil in inclined slope, ठीक है। इंक्लाइंड स्लोप पे जो हमारी स्लोप लगी थी, ठीक है ना, मतलब कि जो हमारी सॉइल लग रही थी, सॉइल की जो फोर्स आ रही थी, हमें वो भी तो निकालनी है ना। देखो अब वो कैसे निकलेगा, देखो पंद्रह डिग्री थी, अब ये वाली हमें लेंथ निकालनी है। वैसे तो ये ना इसके ऊपर थी, ये जस्ट इसके ऊपर है, ये मैंने सिर्फ यहाँ पे दिखा दी वैसे, तो ये ऐसे इसकी इस लाइन के ऊपर है, ठीक है। अब देखो ये ट्रायंगल बनेगा यहाँ पे, ऐसे ट्रायंगल बनेगा, मैं यहाँ पे आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो देखोगे अगर आप इसको ये निकालना है, देखो इसको ये जो हमारी पूरी है, मैंने कहा था यहाँ तक है, तो देखो ट्रायंगल ऐसे एक बार बनाऊँ ना ऐसे, देखो ऐसे बनेगा, ये हमारी पूरी वन पॉइंट फाइव मीटर है, ठीक है, आपको पंद्रह डिग्री है। तो जब आपको ये वाली वैल्यू निकालनी है, ये बी कह देता हूँ मैं बी, तो बी हमारा क्या हो जाएगा टेन फिफ्टीन डिग्री हो जाएगा इंटू वन पॉइंट फाइव, ठीक है। ये आपको पता है ना हमारा जो होता था P B P H H B, तो उससे हमारा टेन पे आया था, ठीक है, sine cos tan perpendicular upon base, तो वैसे हमारा करके हमारा tan fifteen degree into one point five अगर आप करोगे तो हमारा फोर हंड्रेड एम एम आ जाएगा। वैसे फोर हंड्रेड एम एम अगर मीटर्स में करो तो four zero point four metres में आ जाएगा, ठीक है। ऐसे आपका ये वाली साइड आ गई, ठीक है। अब बन रहा है आपका ट्राइंगल, तो ट्राइंगल का आपको पता है सेंट्रोइड कहाँ पे होगा, वन बाई थ्री पे होएगा। तो देखो वही है, ठीक है, सेंट्रॉइड हमारा जो स्लोप निकली देखो 1.5 बाई 3, ठीक है, जो हमारी डिस्टेंस फ्रॉम हील हो गया ना, देखो 1.5 बाई 3, ठीक है, जो हमारा डिस्टेंस हो गया उसका आपको सेंट्रॉइड होता है 1 बाई 3, ठीक है, तो 1 बाई 3 आपका ऐसे होगा, तो ये हमारा डिस्टेंस, और बाकी half into base into height तो आपको पता ही है, इंटू हमारा यूनिट वेट हमारा सॉइल का लग जाएगा 18, तो ऐसे डब्ल्यू फाइव निकलेगा। बस इसमें आपको कंफ्यूजन होगी, बाकी आप देख सकते हैं मैंने ऐसे शीट ऐसे रख दी, आप देख लो आराम से, इसको पॉज करके वीडियो को आराम से आपको समझ आएगा। देखो ये सारी चीजें निकाल के ना हमें मेन चीज क्या चाहिए, ये चीज चाहिए हमारा सिग्मा डब्ल्यू, सारे फोर्सेस को मिला के हमारी क्या आई वैल्यू, वो सम, देखो सम दिखा हुआ मैंने यहाँ पे सम, और हमारे सिग्मा मूवमेंट्स, ठीक है ना, ये हमारी जो सिग्मा एम है, ये सारी मूवमेंट्स हमारी कितने हैं टोटल करके, बस ये जरूरत है, ठीक है। अब देखते हैं इनकी कहाँ जरूरत पड़ेगी। तो देखो अब आ गया हमारा step 4, calculate the earth pressure, ठीक है। अभी जो मैंने स्टेप 3 में आपको ये सिग्मा डब्ल्यू और सिग्मा एम अभी आपको डिराइव कराया है, तो वो अभी यहाँ पे यूज नहीं होगा, थोड़ा सा बाद में होगा, लेकिन हमें ये तो करना पड़ेगा step 4 calculate the earth pressure. तो देखो अब अर्थ प्रेशर का क्या मतलब हुआ, जो हमारी सारी ओवरऑल अर्थ का जो हमारा प्रेशर लग रहा है सॉइल का वगैरह सबका, उसके हमारे कॉफिशिएंट्स भी निकलेंगे, जैसे अर्थ प्रेशर कॉफिशिएंट्स, और हमें पता चलेगा फोर्स कितनी लग रही है इस पे, है ना। तो फोर्स भी तो पता चलेगा, हम सारे इंक्लाइंड विद लेके चलेंगे, तो इंक्लाइंड विद ये लेके हम फोर्स निकालेंगे, ठीक है। हम यहाँ तक की बात नहीं करेंगे, हम सारी बात करेंगे कैसे आपका सारी डल रही है तो उसकी फोर्स का आएगी। देखो सबसे पहले height of inclined portion of soil निकाल लेते हैं, वही वाला ये जो मैंने अभी आपको निकाल के दिखाया ना, ये 0.4 तो वैसे है, 1.5 इंटू टेन फिफ्टीन डिग्री 0.4 मीटर्स आपका ऐसे आ जाएगा, ठीक है। ये वाली चीज ऐसे आ गई, ठीक है। अब देखो नाउ, अब ये इसको हम साइड पे रखते हैं। देखो now earth pressure coefficients are K A and K P, तो इनको हम क्या कहते हैं, कभी कभी रैंकाइन भी कहते हैं, रैंकाइन अर्थ प्रेशर्स। ये देखो रैंकाइन्स है, तो देखो ये हमारा एक्टिव है तो ये हमारा पैसिव, तो अगर आप के ए करोगे तो रैंकाइन का एक्टिव प्रेशर कॉफिशिएंट है और के पी करोगे तो आप पैसिव हो जाएगा, ठीक है, तभी हमारे के ए के पी है, ठीक है। अब देखो इनका भी थंब रूल ही है, मैंने कहा था ब्लू पेन से जो भी लिखूंगा वो सारे थंब रूल होंगे। देखो के ए का ये वाला है फॉर्मूला, देखो cos delta minus under root cos delta square minus cos phi square divide by cos delta plus under root cos delta square minus cos alpha sorry cos sigma square divided by into cos theta. तो ठीक है, ये आपका ये पूरा फॉर्मूला ऐसे बन जाता है के ए का, ठीक है, रैंकाइन एक्टिव अर्थ प्रेशर का, ठीक है, कॉफिशिएंट बन जाता है। तो के ए आप कैसे बन गया, तो आप कॉस 15 डिग्री माइनस ये सारा आप वैल्यूज डाल दोगे, कॉस 30 डिग्री हमारा फाइव का था, ठीक है, मैं सिग्मा बोल गया सॉरी पहले, तो ये फाइव था, तो इंटू कॉस 15 डिग्री ऐसे करते हो आपकी के वैल्यू निकल आएगी, ठीक है। ये तो आपको समझाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको फॉर्मूला याद करना है, थंब रूल ये याद रखना है और उसमें वैल्यू पुट करनी है, आपका आ जाएगा। और देखो केपी का क्या आएगा, बहुत ही सिंपल है केपी का, तो 1 plus sine phi by 1 minus sine phi, ठीक है। तो अगर आप इसमें वैल्यू डालोगे तो साइन 30 डिग्री, साइन 30 डिग्री इसमें डालो, 1 प्लस हो गया 1 माइनस हो गया, तो केपी आपका क्या आता है, 3 आ जाता है, ठीक है। ये आपका केपी 3 आ गया, तो के और केपी तो निकल गया। अब देखते हैं इनकी कहाँ पे जरूरत पड़ती है। तो देखो अब आता है force due to active earth pressure. तो मैंने कहा था फोर्स निकालनी है, अब एक्टिव अर्थ प्रेशर पे निकालना है, जो पैसिव है वो तो है ही, अब जो एक्टिव जो हमने लगी है हमारी इस पे, जो हमारी ऐसे इंक्लाइन पे लग रही है, तो इसका निकालना फोर्स क्या लग रही है, ठीक है। अब देखो पी ए, ये हमारा थंब रूल है, देखो फोर्स निकालने के लिए एक्टिव अर्थ प्रेशर की, तो P A is equal to K A गामा एस एच डैश है, ये एच डैश का स्क्वायर बाय टू। अब आप पूछोगे देखो के भी ठीक है, गामा एस भी ठीक है, अब एच डैश क्या है, देखो एच डैश क्या है, where H dash is equal to five plus zero point four. Five मतलब हमारी ओवरऑल जो हमारी लेंथ थी, ठीक है, हमारी फाइव थाउजेंड थी ना, five thousand M M plus अब ये भी ऐड होगी फोर, फोर हंड्रेड एम एम, तो ये हमने प्लस कर दी। अब देखो अब सारी होगी ना, ये सारी एक्टिव निकल गई, ये सारा अब आपका सॉइल का आ जाएगा, ठीक है। जो हमारी ऐसे इंक्लाइन भी लग रही है उसका भी अब आपने हाइट इंक्लूड कर लिया, तो इससे हमारा फोर्स आराम से निकल जाएगा ना, जो हमारी एक्टिव लग रही है, एक्टिव अर्थ प्रेशर है जो, तो उसमें एच डैश का हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर मीटर्स। तो अगर हम मीटर्स में करेंगे तो देखो सिंपल आप इसमें वैल्यूज भरोगे तो के की आपको पता है क्या अभी हमने निकाली जीरो पॉइंट थ्री सेवन फोर, ठीक है। गामा एस की आपको पता है सॉइल एरिया, तो सॉइल का आपको दिया हुआ था एटीन, ठीक है। एच डैश यहाँ पे तो फाइव पॉइंट फोर का स्क्वायर बाई टू है, स्क्वायर बाई टू ये याद रखना, ये कभी कभी भूल जाते हैं स्क्वायर या फिर एच डैश भूल जाते हैं। तो ऐसे हम करते हुए देखो पी ए की आपकी वैल्यू आएगी ninety eight point one five kilo newton, ठीक है। अब देखो पी ए जो हमारा लग रहा है ना, एक तरह का ऐसे वर्टिकल लग रहा है। अब मैं आपको देखो कहूँ कि हमारा ऐसे वर्टिकल लग रहा है, ठीक है, इंक्लाइन स्लोप पे लग रहा था तो ऐसे वर्टिकल लगा, ये ऐसे वर्टिकल लगा है, तो हमें तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सॉरी इंक्लाइन पे लग रहा है, मैंने वर्टिकल बोल दिया, इंक्लाइन कंपोनेंट लग रहा है हमारा ये, ठीक है, ऐसे इंक्लाइन कंपोनेंट लग रहा है, तो हमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल निकालना है, ठीक है। जल्दी जल्दी मैं बोल गया वर्टिकल। तो देखो अब ये देखो इंक्लाइन पे ऐसे लग रहा है, तो आपको पता है ये हमारा हॉरिजॉन्टल हो जाएगा ऐसे और ये हमारा वर्टिकल हो जाएगा, ठीक है। बस हम यही चीजें निकालनी है। अब आपको पता है हॉरिजॉन्टल के साथ तो ऐसे यहाँ पे हमारा ये डेल्टा आ जाएगा, ठीक है। तो देखो अब वही चीजें हम निकालनी है। अब हमने कहा कि यहाँ पे ऐसे लग रहा है इंक्लाइन पोर्शन पे, तो हमें वर्टिकल भी निकालना है और हमें हॉरिजॉन्टल भी निकालना है, तो उससे हमारे स्टेबिलिटी निकलेगी, जो हमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है स्टेबिलिटी निकालना, तो इससे ही हमारी स्टेबिलिटी निकलेगी। देखो अब आपने ऐसे करा तो इससे हमें पता चलता है, देखो ये तो हमारा पीए हो गया, ठीक है। अब ये हमारा आपको पता है पीए कॉस डेल्टा हो गया और ये पीए साइन डेल्टा हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है ठीक जो हमारा ये ऐसे एंगल होता है उसके साथ जो भी कंपोनेंट होता है वो हमारा कॉस में आता है। तो देखो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या आएगा, पीए कॉस डेल्टा, तो ninety eight point one five into cos fifteen degree करोगे तो ninety four point eight kilo newton आ जाएगा। तो हॉरिजॉन्टल हमारा हम कहते हैं नाइन्टी फोर पॉइंट एट लग रहा है, तो मतलब कि जो हमारे एक्टिव अर्थ प्रेशर की वजह से जो भी फोर्स लग रही है तो ऐसे हॉरिजॉन्टल में जो हमारी लग रही है इस तरफ लगेगी ना, क्योंकि यहाँ से सॉइल है, तो इस तरफ जो लग रही है हमारी ninety eight point ninety four point eight लगेगी, ठीक है। और जो वर्टिकल आए थे वो पी ए साइन डेल्टा हो जाता है, तो साइन फिफ्टीन डिग्री, तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर हमारी वर्टिकल लगेगी, ठीक है। वर्टिकल देखो वर्टिकल कितना रोल नहीं होता जितना हॉरिजॉन्टल में होता है, ठीक है। वर्टिकल तो आपको पता है नीचे लगेगी, ठीक है, लेकिन जो हमारा हॉरिजॉन्टल है यही हमारे सब कुछ बताता है कि कैसे आपके स्टेबलाइज होगा वगैरह सब। तो अब देखते हैं अगला स्टेप क्या आता है हमारा। तो देखो नेक्स्ट स्टेप आता है हमारा चेक फॉर स्टेबिलिटी। देखो ये यहाँ पे आके आपका शुरू होता है, जो हमारा ना design of cantilever retaining wall होता है ना, यहाँ पे आता है, यहाँ से आपको मार्क्स मिलने शुरू होते हैं। जो हम पहले अभी ये कर रहे थे ना मजाक से ही था, मतलब कि बस इस चीज के लिए कर रहे थे। जैसे आप चेक फॉर स्टेबिलिटी आते हैं, तीन तरह की हो जाती है, ठीक है। एक हम सॉइल के लिए निकालते हैं, एक हमारी ओवरटर्निंग होगी और एक स्लाइडिंग होगी, ठीक है। तीन तरह की हम निकालते हैं और तीनों की नंबर्स है। देखो अगर आपको देखो क्वेश्चन आता है पांच नंबर का, तो आपको बोलेंगे चेक फॉर स्टेबिलिटी, ठीक है। सारी स्टेबिलिटी आपको चेक करनी है तो आपको पता चल जाएगा वहां तक आपको पांच नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अब आपको कहते हैं कि यार दस नंबर का क्वेश्चन है तो आपको डिजाइन भी करना पड़ेगा सब कुछ, टो, हील, वर्टिकल स्टेम, ठीक है, ये आपको सब डिजाइन करना पड़ता है, तो वो दस नंबर का होता है। तो अभी जो कर रहे हैं अभी, अभी तो मेरे ख्याल से हमने सिर्फ दो नंबर का करवाएगा, अभी तीन नंबर का एक एक पॉइंट भी मैं अगर दूं तो तीन नंबर ऐसे तो पांच नंबर का भी कंप्लीट होना है क्वेश्चन। तो देखो इतनी देर हमने लगा ली, आधा घंटा से पैंतालीस मिनट लगा ले, फिर भी अभी हमारा क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ। तो देखो स्टेप फाइव आता है चेक फॉर स्टेबिलिटी। देखो सबसे पहले आता है हमारा factor of safety against overturning. तो हम ओवरटर्निंग के लिए निकालेंगे, ठीक है। ओवरटर्निंग देखो क्या मतलब हो गया, जैसे अगर मैं कहूँ कि ये है तो ओवरटर्निंग कैसे घूम ना जाए, कि लोड लगे तो घूम ना जाए, एक स्लाइडिंग हो गई जैसे स्लाइड ना कर जाए या फिर हमारी घूम ना जाए, तो वो चीजें हमारी सारी होती है, ठीक है। ओवरटर्निंग ऐसे आ गया। तो अब देखते हैं ओवरटर्निंग का देखो क्या थंब रूल है। देखो zero point nine into stabilizing moment M R divided by overturning moment M O should be greater than one point four, ठीक है। अब ये आपका स्टेबलाइज, ये हमारा फैक्टर ऑफ सेफ्टी है अगेंस्ट ओवरटर्निंग, ठीक है। अगर आपका ये सेटिस्फाई हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो देखेंगे क्या होता है, ठीक है। तो देखो अब ये हम देखते हैं कैसे निकला। देखो ओवरटर्निंग मोमेंट क्या हो जाता है, देखो ओवरटर्निंग मोमेंट का थंब रूल है, ब्लू पेन से लिखा है। तो देखो ओवरटर्निंग मोमेंट का क्या होता है, M O P A cos delta H dash by three, ठीक है। एच डैश आपको पता है हमने क्या निकाला था, फाइव पॉइंट फोर निकाला था, ठीक है। एच डैश आपको फाइव पॉइंट फोर पता है, और पी ए कॉस डेल्टा क्या हो गया, एक तरह का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ही हो गया। अगर मैं यहाँ पे ये चीज लिखूं तो ये हमारा एक तरह का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ही हो गया, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये हमारा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है। तो हमें पी ए कॉस डेल्टा तो हमने पहले से निकाल के रखा था, हॉरिजॉन्टली तो यूज होएगा। मैंने कहा था ना देखो ओवरटर्निंग निकालना है तो ऐसे ही होएगा, ओवरटर्निंग हमें ये वर्टिकल थोड़ी बताएगा, हॉरिजॉन्टली बताएगा कैसे ओवरटर्न होती है, टर्न होती है हमारी रिटेनिंग वॉल या फिर नहीं बेस से, ठीक है। तो अब आपका ये चीज होगी। तो देखो अब देखो 170, देखो ये सारी वैल्यूज आपको पता है, एच डैश की आपको पता है क्या थी हमारी 5.4, ये भी आपको पता है क्या थी हमारी 94.8। तो आपका एमओ जो ओवरटर्निंग मोमेंट आया था वो 170.64 किलोमीटर मीटर आ गया, ठीक है, ये चीज आ गई। अब देखो अब हम जो हमारे स्टेबलाइजिंग मोमेंट आते हैं, देखो स्टेबलाइज अब मैं कहता हूँ कि यार इसको स्टेबलाइज कर रहा है तो आप कहाँ पे करोगे, इसके सेंटर पर ही करोगे ना सारा, जहाँ पे हमारा क्रिटिकल सेक्शन आता है, ठीक है। अब मैं कहूंगा ये पूरी रिटेनिंग वॉल का सीजी निकाल दो, ठीक है, एक एक्स निकाल दो, ठीक है, एक्स डैश मतलब एक्स डिस्टेंस निकाल दो, जहां से मुझे पता चले कि रिजल्टेंट सारी फोर्सेस लग रही है, तो उससे हमें पता चल जाएगा कि हमें यार कैसे हमारे सारे स्टेबलाइज होगा, ठीक है। तो अब देख लेते हैं कैसे। तो देखो distance of resultant vertical force from heel, तो देखो अब हमें distance from distance of resultant vertical force, तो हम सारी जो वर्टिकल फोर्सेस लगी थी W one, W two, W three, W four, W five, इसका सम जो अभी निकलेगा, ठीक है, तो उसका क्या है डिस्टेंस फ्रॉम हील, तो हील से चलेंगे, मैंने कहा था ना सारे डायमेंशन हम हील से लेते हैं, तो हील से चलेंगे, ठीक है। अब देखो एक्स क्या हो जाएगा, सिंपल हो जाएगा मूवमेंट बाय हमारी फोर्सेस, ठीक है। अब देखो सिग्मा एम जो हमारा था, जो हमारा सिग्मा एम हमने निकाला था two zero one point six seven जो हमने स्टेप थ्री में करा था, ठीक है। और जो हमारा सिग्मा डब्ल्यू था वो था वन नाइन सिक्स पॉइंट वन, ये सारे किलो न्यूटन, ये हमारा किलो न्यूटन मीटर्स में आ गया, ठीक है, हमारा किलो न्यूटन में आ गया था, ठीक है। अब देखो एक्स हमारा ऐसे आ गया, तो एक्स हमारा जो है ना डिस्टेंस रिजल्टेंट वर्टिकल फोर्स है, तो मतलब ये सारे जो हमारे फोर्सेस लग रहे हैं ना वो हमारे कहाँ पे एक्ट करेंगे 1.03। तो मतलब यहाँ से अगर आप लोगे तो 1.03, ये 1.5 हो जाएगा बीच में, तो यहाँ पे कहीं आपका ऐसे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारे सारे फोर्सेज एक्ट कर रहे हैं, रिजल्टेंट वर्टिकल फोर्सेज हमारे सारे एक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारा एक्स आ गया 1.03 मीटर्स, ठीक है। किलो न्यूटन से किलो न्यूटन कर जाएगा, सिंपल मीटर रह जाएगा ना, तो हमारा डिस्टेंस आ गया एक्स 1.03 मीटर्स। ये आपको अच्छे से समझ आ रहा है, थोड़ा सा मैं जल्दी भी करवा रहा हूँ लेकिन अच्छे से समझा रहा हूँ, ठीक है। तो देखो अब ये आपका आ गया। तो देखो अब नेक्स्ट क्या आता है, देखो अब आता है स्टेबलाइजिंग मोमेंट अबाउट टो, ठीक है। अबाउट टो का क्या मतलब हुआ, देखो अब मैं कह रहा हूँ कि यार हमने यहाँ से निकाला, अब यहाँ पे हम खड़े हैं, ठीक है, अबाउट टो पे करना है, ठीक है। हमने यहाँ से लिया ना डिस्टेंस, ये जो हमारा लिया था, अभी मैं कहता हूँ यार यहाँ तक हमारा एक्स था, हमारा क्या था 1.03 मीटर्स, ठीक है। अब हमारा यहाँ तक था, अब मैं कहता हूँ अब टो पे खड़ा हूँ, मुझे तो टो पे निकालना है, टो के अराउंड ही घूम जाएगी ना, अगर मैं ओवरटर्न करूँ तो ये थोड़ी चीज घूमेगी, इस अराउंड ऐसे घूम जाएगी ओवरटर्न, या तो ऐसे हो जाएगी या तो ऐसे हो जाएगी, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि ये बीम है, ठीक है, अब मैं कहता हूँ लोड यहाँ पे डले तो इसके मूवमेंट अब अराउंड ऐसे घूम जाएगी ना, तो वैसे ये है कि यहाँ पे हम खड़े हैं तो यहाँ से ऐसे घूमेगी, ठीक है। तो अबाउट टो ऐसे हो गया, ये आपको समझ आ गया, ठीक है। अब मूवमेंट क्या होता है, देखो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। फोर्स हमारा सिग्मा डब्ल्यू हो गया, क्योंकि हम सारे रिजल्टेंट का निकाल रहे हैं, स्टेबलाइजिंग मूवमेंट निकाले तो सारे स्ट्रक्चर की लेंगे, तो देखो सिग्मा डब्ल्यू, ठीक है। अब देखो डिस्टेंस क्या आता है, देखो डिस्टेंस टो पे खड़े हैं, मैं कह रहा हूँ 1.3 मीटर पे यहाँ से लगी थी, लेफ्ट से लगी थी, हील से लगी थी, तो मतलब ये वाला डिस्टेंस हमें चाहिए, ठीक है। ये वाला डिस्टेंस हम टो से लेंगे ना, टो से अब यहाँ पे लेंगे तो क्या हो जाएगा बी माइनस एक्स, ठीक है, बी माइनस एक्स, तो ये वाला पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। ये वाले पॉइंट पे खड़े हैं, लेकिन हमने अभी यहाँ से निकाला था, अब हमें टो से निकालना है, ठीक है। मूवमेंट हम टो से ले रहे हैं, तो ये वाला डिस्टेंस हम निकालेंगे तो क्या आएगा 3.0, ठीक है। ये हमारा पूरा बी हो जाएगा, बी माइनस एक्स हो जाएगा ये वाला डिस्टेंस, ठीक है, तो ये हमारा three minus one point zero three हो जाएगा, ठीक है। ये आपको समझ आ गया। तो ये वाला यहाँ पे आ जाएगा, तो उससे हमारा देखो क्या आ जाएगा, स्टेबलाइजिंग मोमेंट आ जाएगा इस पॉइंट के अराउंड, ठीक है। इस डिस्टेंस के अराउंड हमारा सारा स्टेबलाइजिंग मोमेंट आ जाएगा। क्या आता है हमारा three eight six point three two kilonewton metre, ठीक है, किलोन्यूटन मीटर हमारा ये ऐसे आ गया। देखो अब हमारी दोनों चीजें निकल गई, ठीक है, ओवर टर्निंग मोमेंट भी निकल गई और हमारी स्टेबलाइजिंग मोमेंट भी निकल गई। अब सिंपल इस फॉर्मूले में वैल्यू डालते देखते हैं कि यार 1.4 से बड़ा आता है या फिर नहीं आता। देखो एफ एस ओवर टर्निंग आ गया, factor of safety 0.9 into M R by M O should be greater than 1.4, तो 0.9 into three eight six point three two divided by one seventy point six four, ठीक है। ये आपका अभी निकाला था 386.32, ये आ गया, ये हमारी ओवर टर्निंग मोमेंट आ गई, should be greater than 1.4। तो हमारी ये सारा कर कर आके कैलकुलेशन आप खुद भी कर सकते हो, मैंने सही करी है पूरी कैलकुलेशन, तो 2.04 आता है, जो कि 1.4 से तो बहुत बड़ा है, तो मतलब कि hence it is safe against overturning, ठीक है, ये सेफ होगी हमारी ओवरटर्निंग के लिए। लेकिन ठीक है, ये तो ऐसे होगी, मतलब ये तो पार्ट खत्म हो गया, लेकिन मैंने इसलिए बोला क्योंकि जब हम स्लाइडिंग करते हैं ना, मैंने उसमें दिखाया कि अनसेफ है, ठीक है, मैंने क्वेश्चन ये एक्सट्रीम क्वेश्चन ढूंढा है, मतलब इससे टफ तो आपको आएगा ही नहीं और सारी चीजें कवर हो जाएंगी, ठीक है। तो अब आपका देखो hence it is safe against overturning, तो ओवरटर्निंग तो ये हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट हमारी कौन सी हमें चेक करनी है स्टेबिलिटी के लिए।
तो देखो अब आगे step six, calculate soil pressure below the footing. तो मैंने आपको कहा था ये सारे स्टेबिलिटी रिक्वायरमेंट्स ही है, ठीक है। अब देखो इसका क्या मतलब है soil pressure below the footing. देखो अब मैं बताता हूँ आपको इसका मतलब। देखो ये थोड़ा सा समझने वाली चीज है, ठीक है। अगर आपने मेरा सुना हुआ समझ लिया ना तो बस आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा। देखो अब मैं कहता हूँ कि देखो हमें क्वेश्चन में देखो क्या गिवन था। तो क्वेश्चन देखो हमारा क्या कहता था, assume that the SBC of soil is 150 kilometre per metre square, ठीक है, जो कि हमारा एसबीसी है सॉइल बेयरिंग कैपेसिटी, जो कि 150 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर है। तो मतलब सॉइल बेयरिंग कैपेसिटी का मतलब ये हुआ कि मतलब कि यार 150 से ज्यादा अगर इस पे प्रेशर लगा, ठीक है, ये जो हमारे नीचे ये सॉइल है, ये जो, जो हमारी ये सारी सॉइल ही होगी ना, ये वाली जो हमारी सॉइल है, तो मतलब ये हमारा दस जाएगा, ठीक है, दस जाएगा, क्रैक आ जाएगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, वो हम नहीं पता था कि क्या हो सकता है, ठीक है। इससे पता चलता है कि यार अब हमें ये डिफाइन करना है कि यार स्टेबल तभी होगा ना ये कि अगर हमारी ये वाली जो हमारी ये जो हमने रिटेनिंग वॉल हमारे पूरा डिजाइन करा है, इसका जो हमारा आएगा सॉइल बेयरिंग कैपेसिटी वो हमारी इससे कम हो, अगर इससे कम हो तभी तो इसके ऊपर टिकेगा, अगर ज्यादा होगी तो मतलब प्रेशर ज्यादा हो जाएगा तो वो ऐसे निकल जाएगा, ठीक है, नीचे को निकल जाएगा। तो वो ही चीज हम अब यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। अब देखो वो कैसे देखेंगे, देखो अब निकलता है सबसे पहले इसेंट्रिसिटी। तो उसका थंब रूल है क्या है, eccentricity is equal sigma M plus M O, जो अभी हमने ओवरटर्निंग मोमेंट निकाली थी, divided by sigma W minus B by two should be less than B by six. तो देखो इसेंट्रिसिटी तो आपको पता है, जो हम डिस्टेंस निकालते हैं, जो हमारे वर्टिकल फोर्सेस जो भी हमारे निकलते हैं, देखो distance of resultant reaction from heel है ये सारा, ठीक है, तो वो है माइनस हमारा सेंट्रॉइड होता है, मतलब सीजी होता है स्ट्रक्चर का। देखो सीजी हमारा देखो पूरा थ्री है, थ्री से और तो नहीं ज्यादा ना, तो थ्री है हमारा यहाँ पे, तो थ्री डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, ठीक है ना, थ्री डिवाइडेड बाई टू तो वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे ये ऐसी चीज हो जाएगी, ठीक है। अब ये सारा हमारा डिस्टेंस ऑफ रिजल्टेंट रिएक्शन हो जाएगा, ठीक है, ये हम माइनस कर देंगे इसमें तो हमारा इसेंट्रिसिटी निकल आता है, ठीक है। ऐसे इसेंट्रिसिटी आपको जीरो पॉइंट फोर मीटर आ जाए, तो ये सारे थंब रूल आप याद कर सकते हो, वैसे कोई मुश्किल नहीं है इसमें, क्योंकि हमने पहले यही चीज करी है, बस अगली बार आपको एम ओ प्लस कर देना है, ठीक है। Should be less than B by six, तो थ्री बाई सिक्स होना चाहिए, तो मतलब कि जीरो पॉइंट फाइव मीटर, तो हमारा है E is equal to zero point four metre, तो मतलब इसेंट्रिसिटी तो आपको चलो निकल गई, ये जीरो पॉइंट फोर मीटर आता है। अब देखो अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, जो मैं कह रहा हूँ ना एसबीसी हमें सॉइल बेयरिंग कैपेसिटी यहाँ से आएगा, प्रेशर क्या पड़ रहा है सॉइल पर, तो वो निकालने के लिए तो calculate soil pressure below the footing क्या आ रहा है हमारा क्यू मैक्स, ये मैक्सिमम है, ये इससे ज्यादा नहीं लग रहा होगा इसकी वजह से जो हमने वॉल डिजाइन करी है, ठीक है। तो देखो अब क्या आता है क्यू मैक्स का, देखो क्या थंब रूल है, sigma W by B bracket में one plus six E by B bracket close, ठीक है। ये सारा ये तो करली ब्रैकेट मैंने थंब रूल के लिए लगाया है। देखो अब ये जो चीज है ना, अब आप पूछोगे कहाँ से है, देखो ऐसे फॉर्मूला ये सारी चीजें मैं बताऊं तो यार कोई आपकी तुक भी नहीं है कि मैं आपको बताता रहूँ कि कहाँ कहाँ से आया है, तो बस एक थंब रूल है, आपको याद करना है, ठीक है। कोई भी आपका टीचर ये नहीं पूछेगा ये फॉर्मूला कहाँ से आया है, ठीक है, क्यों आया, कैसे आया, बस आपने ऐसे सॉल्व करा तो आपका सही है। कोई भी जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कोई भी गलत नहीं कर सकता टीचर, ठीक है, ये सारा आपका सही है। देखो बुक्स में अलग अलग तरीके से होता है, ये जो रिटेनिंग वॉल डिजाइन होती है ना, ये बहुत तरीके से हो सकते हैं, कोई चीज पहले कर सकती है, कोई ये वाली चीज मैं पहले कर सकता था, वो वाली बाद में, कोई ऐसे हो सकता है, ठीक है। तो उसमें आप ये नहीं कह सकते कि मेरा गलत है या फिर बुक का गलत है। देखो अब क्यू मैक्स का यहाँ पे आप वैल्यू पुट करोगे सिंपल, देखो सिग्मा डब्ल्यू क्या वन नाइनटी सिक्स पॉइंट वन आ जाएगा, ठीक है, जो हमें सारे निकाले थे स्टेप थ्री में, डिवाइड बाई बी हमारी थ्री थी, ब्रैकेट में वन प्लस सिक्स ये इंटू जीरो पॉइंट फोर हमने अभी सेंट्रिसिटी निकाली, डिवाइड बाई बी हमारी थ्री थी, ठीक है। तो क्यू मैक्स हमारा देखो क्या आता है सॉल्व करके one one eight kilometre per metre square, ठीक है, जो कि लेस देन वन फिफ्टी है, तो मतलब सही हो गया, ठीक है। जो भी हमने सारी रिटेनिंग वॉल सही करी, तो मतलब दूसरा हमारा जो फैक्टर था, मतलब ये दूसरा जो हमारा स्टेबलाइजिंग फैक्टर था सॉइल प्रेशर का, वो हमारा सेटिस्फाई हो गया, हैंस सेफ, ठीक है, हैंस सेफ हो गया। तो अब देखो क्यू मैक्स तो आ गया, अब क्यू मिनिमम तो वैसे तो जीरो हो सकता है, तो जीरो से थोड़ा सा ऊपर तो हमारी कुछ ना कुछ आएगी, ठीक है। क्यू मिनिमम देखो अब क्या आती है, देखो क्यू मिनिमम आपको सिंपल क्या फॉर्मूला है, बस यहाँ पे माइनस कर देना है, one plus six E by B है तो वन माइनस कर देना, ठीक है। तो आपको sigma W by B bracket में one minus six E by B, तो सिंपली सारी वैल्यू ऐसे डालनी है, तो आपको क्यू मिनिमम क्या आता है थर्टीन किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। सारे प्रेशर आ गए, तो ये आपको पता चलेगा आगे जब हम करते हैं design of toe slab heel slab, तो वहां पे इसकी जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो क्योंकि हम नीचे का सारा डिजाइन करना होता है ना, तो उस चीज के लिए ये जरूरत पड़ती है, इसलिए मैंने यहाँ पे ये फाइंड करवा दिया कि आपको क्यू मैक्स यहाँ पे आ गया, तो इसका मतलब हैंड सेफ। अब सिर्फ लास्ट कौन सा रह गया हमारा स्टेबिलिटी, सॉरी स्लाइडिंग का रह गया। तो देखो अब आता है step seven, check for stability against sliding, ठीक है, लास्ट है हमारा चेक फॉर स्टेबिलिटी के लिए, तो स्लाइडिंग आता है। वैसे सेम फॉर्मूला देखो जीरो पॉइंट नाइन, देखो factor of safety against sliding के जीरो पॉइंट नाइन इंटू अब resisting force divided by sliding force आ गया। देखो अब स्लाइड हो रहा है, ठीक है, स्लाइड हो रहा था, फ्रिक्शन की चीजें आएंगी, ठीक है, अब इसमें फ्रिक्शन आएंगी सारी। तो देखो अब resisting force divided by sliding force, तो रेजिस्टिंग फोर्स हमारी एफ होएगी, पी ए कॉस डेल्टा। तो मैंने आपको कहा था ना सारे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट यूज होते हैं हमारे, वर्टिकल कभी भी यूज नहीं होगा, मतलब बहुत ही मिनिमम। तो should be greater than one point four, same है। देखो अब रेजिस्टिंग फोर्स, तो देखो रेजिस्टिंग फोर्स क्या हो गया, देखो F is equal to mu sigma W, ठीक है, जो हमारे सारे लोड्स लग रहे थे तो उसकी वजह से तो हमारा रेजिस्टिंग फोर्स क्या आएगा, देखो फ्रिक्शन आ रही है, ठीक है, फ्रिक्शन में हमारा कोएफिशिएंट आएगा, ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन हमारा जीरो पॉइंट फाइव दिया था, कहाँ पे दिया था मैं क्वेश्चन में अभी दिखाया तो आपको। तो देखो हमें यहाँ पे दिया हुआ था, देखो coefficient of friction between the soil and concrete is zero point five. तो अब जैसे अगर मैं बताऊं आपको, ये हमारी जैसे अगर अब ये रगड़ खाएगी तो देखो अगर यहाँ से ऐसे स्लाइड हो गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की वजह से ऐसे स्लाइड होगी, तो यहाँ पे हमारी रगड़ होगी, यहीं पे हमारी आएगी फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन जो हमारी यहाँ पे आएगी, रेजिस्टिंग फोर्स जो हमारी आएगी वो हमारी क्या आएगी, सॉइल और हमारे कंक्रीट के बीच में। तो सॉइल और कंक्रीट के बीच में तो ये म्यू हमारा जीरो पॉइंट फाइव हमें गिवन था, तो इंटू one nine six point one करा तो हमारी रेजिस्टिंग फोर्स क्या आएगी ninety eight point zero five kilo newton. ये आपको अच्छे समझ आ रहा है क्योंकि मैं ये थोड़ा सा जल्दी इसलिए कर रहा हूँ कि आपने कर लिया, मतलब कि चेक फॉर स्टेबिलिटी आपको अच्छे से आ गया। देखो अब स्लाइडिंग फोर्स क्या है, तो वही हमारा जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, तो पी ए कॉस डेल्टा, ठीक है, P A cos delta is equal to क्या आएगा हमारा नाइनटी फोर पॉइंट एट आ गया किलो न्यूटन, ठीक है। अब सिंपल आप इसमें वैल्यू पुट करोगे तो क्या आएगा, देखो F S sliding factor of safety against sliding क्या आता है zero point nine into F by P A cos delta should be greater than one point four, तो जीरो पॉइंट नाइन इंटू हमारा क्या है ninety eight point zero five divide by ninety four point eight. लेकिन इसकी क्या वैल्यू आ जाती है, देखो अब मैं यहाँ पे लिखूंगा ये चीज, देखो अब यहाँ पे क्या वैल्यू होगी zero point nine three should be greater than one point four आना चाहिए, लेकिन नहीं आया, ठीक है, हेंस अनसेफ हो गया ये।
हेंस अनसेफ, ठीक है, अनसेफ हो गया। मतलब यार मैंने कहा था ना आपको कि हमारा एक चेक हम दिखाएंगे कि हमारा अनसेफ हो गया, ठीक है, ये हमारा सेटिस्फाई नहीं करा क्योंकि ग्रेटर देन 1.4 तक नहीं करा। अब क्या करें सर, अब आप पूछोगे सर अब क्या करें, अब सारा रिजल्ट रीडिजाइन करें क्या, अब स्टेप 7 कर लिया हमने, ठीक है, अब क्या वन स्टेप से लेके नहीं, ठीक है, ऐसे नहीं होगा हमारा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हेंस अब इसको स्टेबल करने के लिए हमें क्या करना है, प्रोवाइड अ शियर की, ठीक है, प्रोवाइड अ शियर की, ठीक है, ये आपका ऐसे रूल है ये सारा, प्रोवाइड अ शियर की, ठीक है। जब भी आपका अगेंस्ट स्लाइडिंग का आपका हो जाता है ना कि फेल हो जाता है, जैसे मोस्टली हो जाता है, ऐसे हर क्वेश्चन हर टीचर ये डालता है कि आपका लेंथ ही बने और सारा कुछ आए, तो उसमें हमारा अब यही आता है कि यार ये हमारा अनसेफ हो जाएगा, तो हेंस प्रोवाइड अ शियर की। तो हम नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं शियर की होता क्या है, अच्छे से समझाऊंगा शियर की उसमें क्या होता है। तो देखो ये आ गया आपका step 8, design of shear key. तो सबको समझाने से पहले एक बार दिखा दूं मैं आपको शियर की होता क्या है। तो देखो इसमें ये लिखा हुआ मैंने शियर की, तो एक तरह से नीचे से क्यूब सा मतलब रेक्टेंगल सा खींच देते हैं, जो कि जिसमें रेनफोर्समेंट होती है, ये नहीं कि इसमें रेनफोर्समेंट होती नहीं, इसमें होती है, तो ऐसे इसको शियर की कहते हैं। तो देखो अगर आपको जैसे समझ समझो कोई ऐसे आपको एक स्टेबिलिटी, आपको ये इसकी स्टेबिलिटी निकालनी है, ठीक है। अब देखो पहले तो ये जमीन के अंदर है, फिर भी ये धस रहा है, ऐसे इधर उधर हो रहा है, तो हम नीचे से और दे देते हैं इसमें, है ना। तो थोड़ा सा अगर और हमने इसमें डाल दिया नीचे से ऐसे एक समझो ये पैनी लगा दिया थोड़ी, तो इसमें फर्क पड़ेगा ना कि वो थोड़ा सा इस तरफ को जाने को वो करेगा, रेजिस्ट करेगा, तो वही चीज ये होती है। तो ऐसे हमारा इसमें है, तो ये शियर की हमारे नीचे एक तरह का रेजिस्टिंग फैक्टर है, क्यों ना इसको रेजिस्ट कर देती है स्लाइडिंग के लिए, ठीक है। तो देखते हैं अब इसमें सारा कुछ क्या आता है। तो देखो तो दो तीन चीजें ना हमने इसमें अजम्पशन लेनी पड़ती है। कैसे, assume a shear key of 300 mm into 400 mm at a distance of 1.1 metre from toe. तो देखो अब इसमें क्या है डिस्टेंस, तो ये मतलब शियर की तो आप कुछ भी ले सकते हो, 300 से 400 लिए मैंने, आप 350 से 450 ले सकते थे, 200 400 ले सकते थे, वो आप पर है, वो आप कोई भी ले सकते हो। लेकिन जो आपका डिस्टेंस है ना, at a distance of 1.1 metre from toe, मतलब कि जैसे जब ये वाला डिस्टेंस है ना, जो हमारा टो का पूरा ये डिस्टेंस है, तो यहाँ से आपको ज्यादा लेना है हमेशा। जो हमारा वर्टिकल स्टेम तक, तो देखो टो से वर्टिकल स्टेम हमारा 1080 mm था, ठीक है ना। लेकिन आपको जो हमारा शेयर की लेना वो इससे थोड़ा सा ज्यादा लेना है कि ताकि वो वर्टिकल स्टेम के अंदर अंदर ही रहे, ये नहीं कि इससे बाहर आ जाए। तो ये आप ध्यान रखना। तो 1.1 मीटर मैंने ऐसे ले लिया, अब 1.2 मीटर भी ले सकते थे, 1.15 भी ले सकते, कुछ भी ले सकते, लेकिन 1080 से कम नहीं लेना था, ठीक है। ये आपको अच्छे समझ आ गया। तो ये आपने ऐसे डिस्टेंस लेना है। अब देखो क्या होता है, the effect of shear key is to develop passive resistance over depth H2। तो इन्होंने कहा है कि the effect of the shear key is to develop passive resistance. तो वही मैंने आपको कहा था ना कि हमारा एक्टिव अर्थ प्रेशर तो हमारा आ गया, हमने सारा अच्छे से उसको यूज कर लिया, लेकिन अब पैसिव भी तो था, तो पैसिव अब यहाँ पे यूज होगा। तो देखो पैसिव हमें कहाँ पे करना है, for a depth of H two. तो इस डेप्थ, ये जो हमारी डेप्थ है ना, यही हमारी सारी क्या है, हमारी एच टू है। तो इससे ही हमारा पता चला passive resistance over a depth H two.
तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, for computing the passive pressure below the toe top overburden of 300 mm is usually neglected. तो मतलब कि 300 एमएम का जो हमारा ओवरबर्डन होता है ना वो नेग्लेक्ट कर देते हैं। ऐसे हम 300 इसमें माइनस कर देंगे तो हमारी पूरी में से एच टू हमारा यहाँ पे देखो एच वन निकालना हमने यहाँ पे, पहले हम एच वन निकालेंगे क्योंकि हमें सिर्फ ये ये प्रेशर लग रहा है इस पे, ठीक है। हमने ओवरबर्डन माइनस कर दिया तो जो हमारा पैसिव रेजिस्टेंस लग रहा है ना जो हमारा, वो हमारा ये लग रहा है, ठीक है, अर्थ की वजह से, अर्थ की वजह से जो हमारा पैसिव रेजिस्टेंस लग रहा है वो सिर्फ इतना इतना लग रहा है, मतलब कि इस लाइन में लग रहा है, ऐसे लग रहा है इतने में, मतलब हमने 300 माइनस कर दिया तो अब इतने में लग रहा है, हमने यही निकालना है। देखो एच टू डेप्थ आ गई ना, बस हमने यही निकालना है, इससे हमें पता चलता है कि हमारा अब सेफ हो जाएगा या फिर नहीं होगा। तो देखो अब क्या है, हेंस एच वन क्या हो जाएगा, देखो 1.2 पूरा हमारा 1.2 था आपने पढ़ा है, माइनस क्या हमारा 300 हमने ओवरबर्डन माइनस कर दिया तो 0.3 हमने माइनस करा तो एच वन कितना आ गया हमारा 0.9 मीटर। ऑल्सो अब बी कितना, देखो हमने ए भी निकालना है बी भी निकालना है। देखो ए तो आपको पता है सीधा सीधा 300 ही हो गया, शियर के बराबर ही है, ठीक है। लेकिन जो हमारा बी है, जो हमारे यहाँ पे एंगल ऑफ 30 डिग्री था, तो उसके अकॉर्डिंग भी तो आपको बी निकालना है। तो यहाँ पे बी हमारा देखो एंगल 30 डिग्री मैंने आपको बताया सॉइल और हमारा कंक्रीट में जो था, तो देखो 30 डिग्री अब हमारा क्या आएगा, बी का हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी हमारा आएगा 1.1 point one into tan thirty degree, तो 1.1 point one into tan thirty degree हमारा देखो 1.1 ये आ गया, 1.1 point one into tan thirty degree, तो हमारी बी आ जाएगी। तो यहाँ से हमारी बी आ गई 0.635, ठीक है। अब देखो अब आपको ये वाला फॉर्मूला तो याद होएगा ना, पीपी, जो अभी दे पीपी लिखा हुआ है, मैंने यहाँ पे पी ए लिखवाया था, अभी दिखाया तो आपको। तो देखो ये मैंने दिखाया था ना आपको force due to active earth pressure, तो हमने निकाल दिया P A equal to K A gamma S, ठीक है, एच डैश बाई टू का स्क्वायर, ठीक है, ये था। बस ये सेम फॉर्मूला तो लिखा हुआ है, देखो के पी गामा एस, ठीक है, एच डैश एच ये हमारा पूरा हो गया स्क्वायर बाई टू, ठीक है। मतलब मैं ये फॉर्मूला आपको करा चुका हूँ पहले, लेकिन फिर भी चलो यहाँ पे मैंने एक बार ऐसे ब्लू पेन से लिख दिया ताकि आपको अच्छे से याद रहे, ठीक है। तो देखो पीपी आ गया यहाँ पे, मतलब कि पैसिव के लिए आ गया, ठीक है। पहले हमारा पीए था तो हमारा एक्टिव हो गया था, अब पैसिव के लिए आ गया, ठीक है। अब देखो अब इसका ये फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है। अब आप देख सकते हो ये डायग्राम आपका यहाँ पे है और ये आपका फॉर्मूला है, ठीक है। आप देख सकते हो के पी गामा एस, ठीक है, H one plus A plus B, पहले तो आप सारा ले लोगे, ठीक है, H one plus A plus B, ठीक है, सारा ले लिया। फिर उसके बाद माइनस ना एच वन भी कर दोगे, ठीक है, इसके माइनस एच वन का भी कर दोगे, एक बार करोगे सिर्फ एच वन, क्योंकि हमने ये चीज पहले ले चुके हैं, ठीक है। इसमें हमारी फोर्स ऐड हो चुकी है, जो हमने हॉरिजॉन्टल ली थी वो इसमें भी ऐड हो चुकी थी, ठीक है। तो हमने ये थोड़ा सा माइनस कर दिया तो आपका इतना इतना निकल जाएगा, ये ये हमने एच टू का पूरा आपका ये निकल जाएगा, इसमें से हमने ये माइनस कर दिया, ठीक है। तो उसमें से आप सिंपल वैल्यू डालोगे। अब देखो केपी की वैल्यू सिर्फ आपको यहाँ पे नहीं पता, केपी की निकाली थी हमने, पर अभी आपको शायद आपको याद नहीं होगी, तो मैं अभी दिखाता हूँ आपको। तो देखो केपी की आ गई ना, earth coefficients are K and KP, KP मैंने कहा था आपको पैसिव आएगा, तो देखो केपी की आपकी 3 आई थी, तो सिंपल आपको यहाँ पे 3 डाल देनी है, इंटू एटीन हमारा यूनिट वेट होता है सॉइल का, एच वन अभी निकाला जीरो पॉइंट नाइन, ए मैंने आपको बताया था शेयर की का तो था हमारा डायमेंशन तीन सौ, जीरो पॉइंट थ्री प्लस बी हमारा जीरो पॉइंट सिक्स थ्री फाइव आया डिवाइड बाई टू, ऐसे आपने सारा कुछ निकाल लिया। एच वन का भी यहाँ पे ऐसे, तो यहाँ पे हमारा पीपी क्या आएगा sixty nine point zero five kilo newton, ठीक है, पीपी आ गया। अब देखो अब हमारा फेल हुआ था, ठीक है, स्लाइडिंग हमारा फेल हुआ था क्योंकि हमारी फोर्स नॉर्मल थी, ठीक है, फ्रिक्शन फोर्स हमारी नॉर्मल थी। अब हमने क्या ऐड कर दिया, शियर की ऐड कर दी, तो उससे हमारी पैसिव फोर्स भी आ गई एक तरह की। तो जो हमारा पीपी देखो पैसिव आ गई, तो यहाँ पे प्लस पीपी आ गया, ठीक है। फोर्स आपको पता है फैक्टर ऑफ सेफ्टी और sliding 0.9 into F plus PP by PA cos delta should be greater than 1.4, ठीक है। अब देख लेते हैं अब हमारा करता है या फिर नहीं करता। अगर नहीं करा तो आपको ये सारी चीजें फिर से चेंज करनी पड़ेंगी, थोड़ी सी हमें बड़ी लेनी पड़ जाएगी, ठीक है। तो देखो अब 0.9 इंटू 98.05 हमारा एफ आया था, प्लस अब ये आया 69.05 kilo newton divided by 94.8 हमारा पी ए कॉस डेल्टा था, ठीक है। अब देखो अगर आप इसको सॉल्व करते तो हमारा 1.59 आया। देखो वैसे बहुत ही कम से ऊपर हुआ है, लेकिन सेफ तो हो गया ना, तो मतलब ये hence now it is safe against sliding. तो देखो अब इससे हमारा पूरा ये हमारा स्लाइडिंग सेफ हो चुका है शियर की की वजह से। अगर तो देखो पहले ही आपका सेफ हो जाता तो आपको शियर की लगाने की जरूरत ना पड़ती, तो ये स्टेप हमारा थोड़ा सा कैंसिल हो जाता। तो देखो यहाँ तक एक पार्ट वन है, मतलब ये शायद आपको पेपर में आ सकता है कि पांच नंबर में यहाँ तक डिजाइन करने के लिए। देखो मैं तो पूरी वीडियो में सारे करवाऊंगा, डिजाइन ऑफ हम टो करेंगे, फिर हील, फिर वर्टिकल स्टेम, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ तक भी कभी कभी आपको आया था कि पार्ट वन, मतलब कि एक तरह का यहाँ तक आया था कि बस पांच नंबर में बता दो कि फैक्टर ऑफ स्टेबिलिटी सारे बता दो, ठीक है। तो देखो अब हम नेक्स्ट स्टेप पर चलते हैं। तो देखो अब आ गया हमारा step nine, design of toe slab. तो देखो इसमें ना मैंने कम लिखा है, समझने वाला ज्यादा है, मतलब कि जो मैं बोलूंगा आपको वो ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो अगर आपकी अभी वॉल्यूम कम थी तो ज्यादा कर लेना। तो देखो सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले ना आपको ऐसे एक डायग्राम बनाना। देखो स्टेप वाइज है, तो सबसे पहले फर्स्ट डायग्राम हमारा ये बनता है, तो आपको ऐसे एक डायग्राम बना लेना, ठीक है। अभी आप टो में देखना, ठीक है। मैंने यहाँ पे तभी स्पेशली मेंशन करा है, ये हील है, ये टो है, तो सिर्फ आपको अभी इतना इतना पोर्शन में देखना है, ठीक है। अभी आप ये छोड़ दो, ये एक ही डायग्राम में बनता है। वैसे आप अलग में भी बना सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मैंने एक ही में करा है क्योंकि मुझे इजी लगता है, टाइम थोड़ा बचता है आपका। तो देखो ऐसे टो में देखना है सिर्फ आपको। देखो टो पे देखो सबसे पहले आपको क्या निकालना है, pressure due to self weight of toe slab. तो देखो सेल्फ वेट की वजह से हमारा प्रेशर क्या डलता है, देखो 25 हमारा यूनिट वेट हो गया, ठीक है, कंक्रीट का, इंटू 0.42 हमारी जो डेप्थ थी, ठीक है। ऐसे मैं यहाँ पे लिखना भूल गया तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ये हमारी 420 एम हमारी ये था, ठीक है, डायमेंशन ऑफ टो स्लैब थी, ठीक है। अब ये थी, तो अब इसकी वजह से हमारा कितना हमारा प्रेशर डला सारा नीचे, 10.5 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। आपने ये ऐसे लगा दिया, ठीक है, ये आपने ऐसे लगा दिया, ठीक है। स्टेप वाइज अब सुनते रहना ये सारा। देखो मैंने यहाँ पे चीजें लिखी नहीं, तो 10.5 आपने लगा दिया, ठीक है। अब आपको पता है क्या, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ ड्रॉ प्रेशर डायग्राम, ठीक है। प्रेशर डायग्राम बनाना, प्रेशर डायग्राम आपका ये चीज बनती है। अब देखो ये क्या चीज है, अब देखो प्रेशर डायग्राम में क्या होता है, देखो P1, देखो आपने ये पॉइंट्स ले लेना है। जैसे अब मैं कहता हूँ ये ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये सी पॉइंट, ये डी पॉइंट। ये अब आपको देखना, आपको पता है कि आपने मूवमेंट मतलब कि जब आपका प्रेशर डलेगा तभी आपका रिइंफोर्समेंट निकालोगे ना, तो हमें अब ए और बी में चेक करना है कि कितने हमारा प्रेशर डलता है, जिसके लिए हम अपनी रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। अब ये थोड़ी है कि हमें यार हमें प्रेशर कुछ पता नहीं, फोर्स हमें पता नहीं, ठीक है, मूवमेंट पता नहीं, हमने सीधा रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर दी, ऐसा तो नहीं होता ना। तो हम यहाँ से पहले प्रेशर निकाल लेंगे, फिर हमारा डिजाइन शियर फोर्स निकलेगा, फिर बेंडिंग मोमेंट, फिर उससे हमारे रिइंफोर्समेंट निकलेगा। तो ए बी में देखना है। अब हमने ए बी में देख लिया कि सेल्फ वेट का तो हमारा 10.5 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर डला, ठीक है, ये आपका ऐसे डला। तो अब प्रेशर डायग्राम भी देख लेते हैं, अब ए पॉइंट पे बी पॉइंट पे क्या क्या प्रेशर डल रहा है सॉइल की वजह से भी सब। देखो आपको सबसे पहले आपने निकाला था P one equal one one eight kilometre per metre square. तो अब आप पूछोगे सर ये कहाँ निकाला, तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको। तो देखो ये रहा Q max one one eight kilometre per metre square. तो देखो calculate soil pressure below the footing निकाला था हमने, ठीक है, बिलो the footing. तो मतलब कि देखो फुटिंग एक मैंने आपको दिखाया था ना डायग्राम में, जब आपको यहाँ तक ही था सिर्फ, और यहाँ पे ऐसे था, और इसके ऊपर हमारा सारा था कि जो हमारा दिखता है, और ये सारा जमीन के नीचे था, ठीक है, ये आपका ग्राउंड लेवल था। तो अब इसके नीचे नीचे जो ये वाली सॉइल है इसका भी तो प्रेशर डलेगा, एक तो हमने यूनिट वेट ले लिया, ठीक है, अब इसका भी डलेगा। देखो इन्होंने क्या करा, सबसे मैक्सिमम क्यू मैक्स किया one one eight kilometre per metre square soil pressure below the footing, ठीक है। तो हमने वही लिख दिया P one equal one one eight kilometre per metre square, ठीक है, प्रेशर बिलो द फुटिंग. हमने ए पॉइंट पे कह दिया कि इतना प्रेशर यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। अब आते हैं हम बी पॉइंट पे। देखो अब आपको पता है बी तक जब तक हम आएंगे थोड़ा सा कम तो होगा ही ना प्रेशर, अब ये थोड़ी है सारा इक्वली होएगा। देखो ऐसे स्लांटिंग में है, ठीक है, ये ये चीज ऐसे स्लांटिंग में है ना, थोड़ा सा यहाँ पे प्रेशर कम होगा, तो वैसे हमारा पी थ्री निकल जाएगा eighty point two kilometre per metre square. अब आप पूछोगे सर ये कहाँ से आया, सर ये आपने कैसे ले दिया, मैजिक से कैसे हो गया। अब मैं बताता हूँ ये चीज क्या है। देखो इसका थंब रूल बहुत ज्यादा है, ठीक है, कोई कैसे कराता है कोई कैसे कराता है, लेकिन जो मेरा है ना, मैं थोड़ा सा रोलिंग लोड्स भी साथ में लेके चलता हूँ, मतलब कि जो हमारा मूविंग लोड्स के लिए नहीं होता उसको साथ में लेते हो ना, मैंने एक फॉर्मूला बनाया और ये पूरा सही है। आप कोई भी क्वेश्चन करोगे जहां पे आपको चीज नहीं भी दिखाई ना कि हमारा पी थ्री या फिर पी फोर कैसे निकलता है, उसमें भी अगर आप ये लगाओगे ना एग्जैक्ट वैल्यू निकलेगी, ठीक है। तो आप इसमें पूरा रिलाई कर सकते हो कि ये वाले फॉर्मूले पे। तो देखो इस फॉर्मूले का क्या होता है, देखो पी कोई भी पर्टिकुलर निकालना है, ठीक है। अब मैं कहता हूँ चलो पी थ्री निकालना है, मैं कहता हूँ पी थ्री निकालना है, तो यहाँ पे क्या है क्यू मैक्स, सबसे पहले लिखो क्यू मैक्स, क्योंकि इससे तो कम ही आएगा ना, तो क्यू मैक्स हमने एक सौ अठारह, ये हाइट है एक तरह की, लगा लो एक तरह की ये हाइट है, ठीक है, इस ट्राइंगल की एक तरह की ये हाइट है, तो एक सौ अठारह minus Q max minus Q minimum by B. तो इन्होंने क्या बोला, देखो Q max minus Q minimum divided by B into में जो हमारा design distance of from toe, तो डिस्टेंस फ्रॉम टो हमारा क्या है one zero eight zero M M, ठीक है, one zero eight zero M M. तो देखो अब इसमें आपने अगर पढ़ा होगा, देखो मैंने यहाँ पे कराया भी हुआ मिलर ब्रेस्लो लॉ, आप अगर आपको दिखे आप मेरे चैनल पे देख सकते हो। देखो उसमें मैंने ऐसे कराया था जो आपको डिस्टेंस ऐसे निकालना होता है, जैसे इस पे आपको प्रेशर निकालना है तो आपको पता होता है ये वाली डिवाइड भी हो जाती है मल्टीप्लाई बाय हमारा जो डिस्टेंस होता है टोटल, ठीक है, ऐसे हमारा होता है। तो वही चीज हमने यहाँ पे लगाई है, ठीक है। आप सीधा सीधा ये याद कर सकते हो, इसमें याद भी क्या करना है, क्यू मैक्स, ठीक है, जो हमारी ये क्यू मैक्स है ये minus Q max minus Q minimum divided by B into में हमारा डिस्टेंस फ्रॉम टो, ठीक है, डिस्टेंस फ्रॉम टो। अब देखो अब आप कहते हैं क्यू मिनिमम क्या है, क्यू मिनिमम आपका पी टू है, ठीक है, ये चीज नहीं है, सॉरी मैंने ये बोल दिया आपको पी थ्री माइनस करना है। देखो इसमें से ये माइनस करना है, ठीक है, इसमें से ये माइनस करना है, फिर इनटू में कौन से डिस्टेंस पे आपको चाहिए, तो ये उस पे, ठीक है, वो डिस्टेंस क्या आपका वन जीरो एट जीरो, तो वही निकलाएंगे। अब देखो अब कैसे पी टू, देखो अभी आपको मैंने दिखाया था क्या था हमारा पी टू, क्यू मिनिमम हमारा क्या आता है थर्टीन किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये देखो तो देखो यहाँ से हम बढ़ते जाएंगे तो इस तरह मैंने कहा था ना सारा कुछ हम टो से लेते हैं, तो यहाँ से ऐसे बढ़ते जाएंगे तो P three sorry P two हमारा यहाँ पे क्या आएगा thirteen kilometre per metre square minimum, ठीक है, यहाँ पे हमारा मिनिमम था। अब देखो इसको इससे माइनस करोगे, ठीक है, इसको इससे माइनस करोगे डिवाइडेड बाय हमारे बी हो जाएगी, डिवाइडेड बाय पूरी इंटू में इतना डिस्टेंस, तो उसकी ये वाली वैल्यू आ जाएगी हाइट की, ठीक है। अगर आपको अच्छे से नहीं समझ आ रहा तो आप वो वाला लेक्चर देख सकते हो, थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाएगा। तो देखो अब यह आप सीधा सीधा ये याद भी कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर अगर आपको ये फॉर्मूला याद नहीं हुआ तो आप ये वाला नहीं कर सकते, बाकी आपको कोई आपके टीचर ने अलग फॉर्मूला कराया तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये जो मेरा थंब रूल है, क्योंकि मैं सारे थंब रूल्स पे करा रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि आप कुछ मेमोराइज करो या फिर कुछ करो, थंब रूल आपको सीधा सीधा याद होता है। जैसे पी थ्री का आपको याद हो जाएगा अब कि Q max minus Q max minus Q minimum by B into distance from toe, सब कुछ हमने निकाला ही हुआ है और सिर्फ डालना है इसमें, ठीक है। तो अगर आप इसको डालोगे तो हमारी पी थ्री क्या आती है eighty point two kilometre per metre square, ठीक है। तो मतलब कि इसकी टोटल बी पॉइंट पे हमारी क्या प्रेशर लग रहा है eighty point two kilometre per metre square, ठीक है। हमने ए पे भी निकाल लिया, बी पे भी निकाल लिया, ठीक है। ए पे हमारा कितना लग रहा है, पूरा हमारा जो सॉइल का लग रहा था one one eight kilometre per metre square, और हमने पी थ्री अभी निकाला एटी पॉइंट टू, ठीक है। अब आपने ये चीज निकाल ली। अब देखो अब आपको ये डायग्राम क्या है, नेट प्रेशर। देखो नेट प्रेशर डायग्राम क्या होता है, pressure due to self weight minus gross pressure at base. इसका मतलब क्या हुआ, देखो pressure due to self weight जो हमने निकाला माइनस जो हमने ग्रॉस प्रेशर निकाला, ठीक है। अब देखो इसमें से अगर माइनस करोगे तो आपको नेट प्रेशर डायग्राम निकलता है। तो देखो अब ये वो क्या है, ये नेट प्रेशर डायग्राम है, क्योंकि अब हमें इतने में प्रेशर में हमें सारी मूवमेंट निकालनी है अबाउट टो, ठीक है, कि टो के लिए हमारी जो मूवमेंट निकलेगी, जो कि हमारा शियर फोर्स निकलेगी, जो हमारी रेनफोर्समेंट निकलेगी, वो इन मूवमेंट्स के बीच में निकालें इस फोर्स के, ठीक है। तो देखो अब क्या है हमारा ये ऐसे आ गया, तो आपको टेन पॉइंट फाइव है ये। देखो अब आप देखो टेन पॉइंट फाइव छोटा है, वन वन एट बड़ा है, और ये हमारा eighty point two kilometre square भी ये भी बड़ा है। तो ये फोर्स तो ऐसे लग रही है, वो ऐसे लग रही है, ठीक है। तो मतलब ये बड़ी है तो मतलब कि हमारी अपवर्ड में लगेगी, तो देखो ऐसे अपवर्ड में लग जाएगी हमारी। देखो अब इसमें से माइनस कर दो, अगर आप एक सौ अठारह में से कितना माइनस करोगे, अगर आप टेन पॉइंट फाइव करोगे तो अभी मैं दिखाया तो आपको करके, तो देखो one one eight minus ten point five करा, कितना है वन जीरो सेवन पॉइंट फाइव आ गया, वही मैंने लिखा है, ठीक है। अब देखो एट्टी पॉइंट टू, तो eighty point two minus ten point five is equal to क्या आ गया हमारा सिक्सटी नाइन पॉइंट सेवन, वही मैंने लिखा है, ठीक है। अब आपको कंफर्म हो गया ना कि जो हमारा pressure due to self weight minus हमारा ये क्या निकला है, ग्रॉस प्रेशर हमारा निकल जाएगा, हमारा नेट अपवर्ड प्रेशर, ठीक है, नेट अपवर्ड प्रेशर हमारा यहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है। अब हम क्या कहेंगे, हमारा जो प्रेशर है, नेट अपवर्ड प्रेशर है, वो किस में वेरी कर रहा है, एक सौ सात पॉइंट पांच से लेके सिक्सटी नाइन पॉइंट सेवन तक, एक सौ सात से लेके एक सौ सात पॉइंट फाइव तक टू सिक्सटी नाइन पॉइंट सेवन तक, ठीक है। अब ये इसमें से वेरी कर रहा है, तो अब इसमें से हम रिइंफोर्समेंट निकाल लेंगे, ठीक है। आपको अच्छे समझ आ रहा है ना, मैं शायद थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, लेकिन इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से फटाफट टाइम में आप समझ पाओ ज्यादा। अगर आपको कुछ भी नहीं आपको समझ आ रहा तो ये तो आपको समझ आ रहा नहीं, ये फॉर्मूला याद करना है, ये करना है, इसमें से ये माइनस करना है और सिंपल ये आ गया, ठीक है। ये तो बहुत ईजी हो गया, ये तो बहुत ईजी कर दिया। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्या करना है अब हमें। तो देखो अब आपको करना है assume 16 M M bars and clear करो 75 एम एम, ठीक है। मतलब कि अगर आप समझो एक बार मैं ऐसे ही दिखा रहा हूँ सिंपल, जैसे हम बीम्स वगैरह में दिखाते हैं कि हमने 16 एम एम बार ले लिया और 75 हमारा, तो हमारा देखो टोटल हमें 420 पता है, ठीक है। आपको पता है टोटल हमारी 420 है, टोटल 420 है। यहाँ में से हमारा देखो 16 एम एम के बार भी हमने डाल दिए, ठीक है, और हमारा क्लियर कवर 75 एम एम है। देखो 75 एम एम हमारा यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा और 16 एम एम हमारा यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप इसमें से सारा माइनस करोगे तो आपका यहाँ पे डिफेक्टिव निकल जाएगा, जो यहाँ से यहाँ तक का होता है, ये आपको पता नहीं है, सारा आपको डिफेक्टिव निकलता है। तो वही चीज हम यहाँ पे निकालेंगे तभी हमारी इन्फोर्समेंट आएगी, आपको डिफेक्टिव पता होना चाहिए। देखो डिफेक्टिव हमारा क्या हो जाएगा 420, ठीक है, ओवरऑल डेप्थ माइनस आपका देखो क्लियर कवर हो जाएगा। अगर आप इसको पूरा बोलोगे तो इसको आप नॉमिनल कवर कह देते हो, नॉमिनल कवर भी आप लेट कर सकते हो सीधा सीधा, 16 एम बात नहीं करने दो, सीधा आप कह सकते हो कि नॉमिनल कवर हमारा 80 एम या फिर 90 एम कुछ भी ले सकते हो। तो minus seventy five minus sixteen by two, ठीक है। रेडियस लेना होता है यहाँ पे, देखो मैंने कहा था ना ये रेडियस लेना होता है, यहाँ से ये रेडियस है, ठीक है, ये रेडियस लेना होता है नीचे वाला। तो देखो आपका डिफेक्टिव आया था 337 एम एम, ठीक है। अब आपका डिफेक्टिव आ गया। अब हम इसके अलॉन्ग ना हम कह रहे हैं डिजाइन शियर फोर्स और डिजाइन बेंडिंग मोमेंट, ठीक है। तो हम ये दो चीजें निकालेंगे। देख तो देखो शियर फोर्स तो और बेंडिंग मोमेंट तो हमें निकालने पड़ेंगे तभी हम उससे निकालेंगे, तो हम वही करते हैं। देखो शियर फोर्स किस लिए कर रहे हैं, चेक के लिए कर रहे हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे चेक नहीं करा। आपको पता है शियर फोर्स चेक कैसे डलता है, ठीक है ना, कैसे लगता है हमारा, जैसे नॉमिनल शियर स्ट्रेस डलता है, ठीक है, फिर उससे हमारा मैक्सिमम निकलता है टाउ वी टाउ सी, वो आप निकाल सकते हो। तो उससे आप इसके बाद चेक देख सकते हो, सारे चेक सही लगेंगे, ठीक है, आपको नहीं प्रोवाइड करने की जरूरत पड़ेगी आगे शियर इन्फोर्समेंट ज्यादा। देखो डिजाइन शियर फोर्स है defective from the face of stem, ठीक है, फेस ऑफ स्टेम तक करेंगे, ठीक है, फेस ऑफ स्टेम तक ही करनी है। V U equal to one point five, ठीक है, डिजाइन आ गया तो हमने पहले फैक्टर ऑफ सेफ्टी लगाते हैं one point five into half one zero seven point five plus sixty nine point seven into, देखो आपको पता है डब्ल्यू एल तो ये हो गया, ठीक है, आपका डब्ल्यू एल तो हो गया, लेकिन आपका देखो यहाँ से अगर मैं ऐसे करूं इसको, ये चीज हम करूं तो देखो पहले मैंने रेक्टेंगल लिया, फिर हमने ये चीज लिया है, ठीक है, सॉरी ये हमने पहले रेक्टेंगल ले लिया, फिर हमने ये ट्राइंगल ले लिया, तो देखो डब्ल्यू हमारे इसके लिए ऐड हो जाएंगे। तो देखो आपको पता है ट्राइंगल में जब भी आप करोगे तो डिवाइड बाय टू आती ही आता है, मतलब हाफ आता ही आता है, ठीक है, हाफ आता है, तो वैसे ही हमने यहाँ पे कर दिया। तो देखो one zero seven point five plus six nine point seven into one point zero eight zero minus जो हमने डिफेक्टिव निकाला है, ठीक है, डिफेक्टिव हम इसमें से माइनस कर देंगे क्योंकि दोनों तरफ से होता है ना, तो डिफेक्टिव हम यहाँ पे से माइनस कर देंगे 1080 से, तो उसमें आपका देखो क्या आता है व्यू 98.7 किलोमीटर पर मीटर, ठीक है। अब आपका व्यू आ गया तो आप इससे आराम से आप शेयर चेक लगा सकते हो, सेफ आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखो अब हम उसके बाद आते हैं design bending moment at the face of the stem. तो देखो फेस ऑफ द स्टेम तक हमारी जो सामने को लगेगी, पीछे को नहीं, जो सामने को हमारी रेनफोर्समेंट निकली हम वो निकालेंगे, ठीक है। तो देखो at the face of stem, देखो एम यू हमारा क्या आएगा वन पॉइंट फाइव, ठीक है, डिजाइन किया था। इनटू में देखो डब्ल्यू एल स्क्वायर, ठीक है, मैंने पहले आपको सिंपल ये वाला ले लिया, ठीक है, ये वाला रेक्टेंगल ले लिया सिंपल, ठीक है, ये वाली जगह ले ली सिंपल, तो उसमें क्या आ गया डब्ल्यू एल स्क्वायर, ठीक है, सिक्सटी नाइन का था ना, यहाँ तक यहाँ तक पूरा सिक्सटी नाइन ही आएगा सीधा, तो W L square by two आपको पता है बेंडिंग मोमेंट का फॉर्मूला होता है, ठीक है, मतलब कि जब हमारा यूडीएल लग रहा है, ये सारा यूडीएल लग रहा है, ठीक है, एक ही में। अब उसके बाद आते हैं हमारी ये ट्राइंगल छोटी सी, ठीक है, अब ट्राइंगल है देखो एक सौ सात में से अगर आप सिक्सटी नाइन पॉइंट सेवन निकालो तो सिर्फ इतना सा आ गया, ठीक है। अब उसका ही हमने निकालना, हाफ ले लेना, ठीक है। तो देखो हाफ हमारा देखो ऐसे आता है इसका, half W L square into two by three, ठीक है। सी जी निकालना होता है तो सी जी हमारा ऐसे टू बाई थ्री निकलता होता है, ठीक है। सेंट्रोइड आपको पता है ट्राइंगल का टू बाई थ्री होता है, तो ऐसे आपने ये चीज ले ली तो उससे आपका एम यू निकल जाएगा eighty three kilometre metre per metre, ठीक है। पर मीटर वॉल पे हम ये लगा रहे हैं, ठीक है, सारी पर मीटर वॉल पे हमारा इतना इतना हमारे बेंडिंग मोमेंट लगेगी, ठीक है। अब आपने एम यू में निकाल ली, अब तो बहुत ही ईजी हो गया, ठीक है। तो बस यहीं तक था जो ज्यादा समझने वाला था, इसके बाद तो सारा ईजी है, ये तो आप करते आ रहे हो, बीम स्लैब्स सारा कॉलम ये सब कहीं आप ये करते आ रहे हो। तो कैसे, तो ये वाला फॉर्मूले से हम करते हैं, देखो M is equal zero point eight seven F by A S T D bracket में one minus A S T F by B D F C के, तो हमने यहाँ पे ए एस टी निकालना होता है, ठीक है। हमारा ए एस टी निकलता है, ए एस टी स्क्वायर से निकलता है, ठीक है। दो वैल्यूज आती है, आपको कम वाली लेनी होती है एस टी की, ठीक है, माइनस प्लस में नहीं जाना, मतलब कि जो कम होती है यूनिट्स में जो हमारी कम होती है वो वाली लेनी होती है। देखो एम यू हमारा अभी आपको देखो क्या निकला था, eighty three kilometre metre per metre है, ठीक है। हमें इसको क्या करना है, न्यूटन एम एम में कर देना है, ठीक है। किलोन्यूटन मीटर में था ना, तो हमने न्यूटन एम एम में कर दिया, ये पर एम एम हो जाएगा पर मीटर, ठीक है। तो एम यू हमारा eighty three into ten पर सिक्स, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कभी कभी बच्चे भूल जाते हैं, सिंपल एटी थ्री लगा देते हैं, तो बहुत ही फर्क पड़ जाएगा आंसर में, ठीक है। तो अगर आप इसमें सारी वैल्यूज बराबर तो क्या देखो एम यू की तो आपको पता चल गया, एफ वाई की हमारा four one five, A S C हमें निकालना है, डी हमने निकाला था अभी, क्या लिया था हमने डी इफेक्टिव देखो थ्री थ्री सेवन, तो ये थ्री थ्री सेवन हमारा यहाँ पे आ जाएगा three three seven, F Y हमारा four one five, D M D effective three three seven, F C हमारा ट्वेंटी था, और बी तो आपको पता ही है हमेशा थाउजेंड ही लेते हैं, जब भी कभी नहीं दिया होता तो बी हमेशा अज्यूम करके थाउजेंड लेके हमें निकालना होता है। तो आपका ए एस टी क्या निकल जाएगा seven one six M M square per metre, ठीक है। पर मीटर पे आपका इतना इतना एरिया लग रहा है रेनफोर्समेंट का, ठीक है। इससे आप आराम से निकाल सकते हो ना, मैंने सारी वैल्यू बता दी आपको, बस सेवन वन सिक्स ये अप्रॉक्स है, कुछ भी वैल्यू ले सकते हो आप, ठीक है। अगर आपके देखो सात सौ दस भी शायद कुछ आ रही हो तो आप सात सौ भी ले सकते हो, वैसे ज्यादा ही लो, कभी भी कम ना लो तो सात सौ बीस लो, सात सौ तीस लो, कुछ ऐसे ले सकते हो आप। ऐ कोई हार्ड रूल नहीं होता कि जितनी वैल्यू है बस उतनी लेनी है। तो देखो अब ये तो हमारा हो गया, देखो अब इसमें नंबर ऑफ बार्स नहीं निकलते, ठीक है। अब इसमें निकलती है स्पेसिंग, अब स्पेसिंग में चलते हैं। नंबर ऑफ बार्स वाला तो बहुत पुराना काम हो गया, वो तो सिंगल रिइंफोर्स बीम्स वगैरह में आता था, ठीक है, बीम्स वगैरह में मोस्टली होता है। तो इसमें हमारा ज्यादातर स्पेसिंग पे डलते होते हैं बार्स। तो देखो स्पेसिंग का फॉर्मूला क्या है, देखो A phi into B by A S T. A phi देखो क्या होता है, ये हमारा देखो डायमीटर होता है, हमारे सोलह एम बार का आपको एरिया निकालना है, सिंपल सी बात है। तो आपको एरिया पता है क्या होता है, देखो पाई by four into diameter का स्क्वायर, ठीक है, ये डायमीटर का स्क्वायर, ठीक है, उससे आपको निकालोगे तो सोलह एम के हमने अज्यूम करें तो इंटू सोलह, सोलह into three point one four divided by four, तो उससे हमारा दो सौ एक निकलेगा, इंटू थाउजेंड हमने बी अज्यूम करके चल रहे हैं, और ए एस टी अभी आपने निकाला सेवन वन सिक्स, तो इससे आपका देखो वैल्यू क्या निकलती है टू एट्टी वन। ये स्पेसिंग आपकी टू एट्टी वन आ गई, लेकिन मैंने क्या ले ली टू सेवेंटी फाइव, आप टू सेवेंटी भी ले सकते हैं, टू एट्टी भी ले सकते थे, ठीक है, वो आप पर है, तो मैंने तो इससे कम ही लिया है, तो टू स्पेसिंग थोड़ी कम हो तो भी अच्छा होता है। तो देखो स्पेसिंग मैंने ले ली टू सेवेंटी फाइव एम एम, ठीक है, स्पेसिंग आपकी आएगी, बस सिंपल आपको फिर प्रोवाइड कर देना है। तो provide sixty M M bars at two seventy five M M centre to centre. हमने ए एस टी सिर्फ इसलिए निकाला था ताकि हम अपनी स्पेसिंग निकाल पाए, रेनफोर्समेंट निकाल पाए, ठीक है। सोलह एम के बार आप ऐसे कर सकते हो। अगर आपको वैसे, अगर आपके टीचर वैसे बोलेंगे नहीं, अगर आपको नंबर ऑफ बार्स निकाले तो यहाँ से बहुत ईजिली आप निकल सकते हैं, डिवाइड बाय दो सौ एक कर दोगे। तो देखो provide sixty M bars at two seven five M M centre to centre आपका ऐसे निकल गया। ठीक है, अब ये चीज तो निकली, देखो रिइंफोर्समेंट में सारी आपको लास्ट में दिखाऊंगा, अभी बीच बीच में दिखाता जाऊंगा ना तो मजा नहीं आएगा, लास्ट में सारी रिइंफोर्समेंट दिखाऊंगा। तो देखो अब आता है डिस्ट्रीब्यूशन स्टील। डिस्ट्रीब्यूशन स्टील क्या होता है, देखो जो हमारा बाकी स्टील हमने सारी हमें बेंडिंग मोमेंट या फोर्स को जो हमारे रिजिस्ट करने के लिए जो हमारा होता है डिस्ट्रीब्यूशन स्टील हम डालते हैं, तो zero point zero zero one two होता है। वैसे तो हमारा क्या डालते हैं जीरो पॉइंट वन टू परसेंट होता है, तो अगर आप परसेंटेज को करोगे तो zero point zero zero one two होता है अब ग्रॉस कंक्रीट एरिया। तो थाउजेंड इंटू फोर ट्वेंटी, ठीक है। अब हमने डी इफेक्टिव लेंगे, ग्रॉस कंक्रीट एरिया बोला था फोर ट्वेंटी लेंगे, ठीक है। तो हमारी पूरी डेप्थ कितनी थी, फोर ट्वेंटी थी, तो बी हमारा था, ये हमारा देखो ये बी है थाउजेंड और ये हमारा डी, तो इससे आपकी पाँच सौ चार एम एम स्क्वायर पर मीटर आपकी ऐसे एरिया निकल गई, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन स्टील आपकी पर मीटर आपको इतना देना है और नॉर्मल आपको क्या देना है सात सौ सोलह एम एम स्क्वायर पर मीटर, ठीक है। आपको ऐसे करना है। अब मैं कहता हूँ इसमें हमने सोलह ले लिया तो चलो इसमें कम लेते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन स्टील में थोड़ा सा हम कम लेते हैं, वैसे आप सोलह भी ले सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं, आप सोलह भी ले सकते थे। टेकिंग दस एम एम बार बारह भी ले सकते थे आप, तो टेन एम एम बार आठ भी ले सकते थे। स्पेसिंग क्या होती है हमारी, देखो वही सेम सेवेंटी एट पॉइंट फाइव, दस एम एम का seventy eight point five into thousand by पाँच सौ चार, क्या आ गई आपकी वन फिफ्टी फाइव एम एम, ठीक है। स्पेसिंग मैंने वन फिफ्टी फाइव एम थी, मैंने वन फिफ्टी कर ली ताकि अच्छी सी वैल्यू रहना, थोड़ा सा आपको भी यहाँ पे ऐड करना मिस्त्री वगैरह को ईजी रहे, तो स्पेसिंग हमारी वन फिफ्टी एम एम हो गई। देखो ये सारी चीजें मैं फटाफट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये आपने पढ़ी हुई है सारी चीजें, तो इसमें कुछ ज्यादा समझाने वाला है ही नहीं, जो समझाने वाला था वो हो चुका है। देखो आप प्रोवाइड डिस्ट्रीब्यूटर्स, जो डिस्ट्रीब्यूशन स्टील को हम कहते हैं distributors of ten M M at one fifty M M centre to centre. तो ये सारी कुछ चीजें मैं आपको शो करके दिखाऊंगा रिइंफोर्समेंट डिटेल में, आप ये मत समझना कि मैं कुछ दिखाऊंगा नहीं। देखो अब ये हो गया। अब देखो डेवलपमेंट लेंथ आती है, देखो डेवलपमेंट लेंथ क्या बोलती है, देखो इसका क्या मतलब होता है, ये बोलती है कि हमें ना जो भी हम लेंथ आपको डालेंगे, जैसे समझो अगर ये हमारा टो था, अब मैं यहाँ से जो हमारे रिइंफोर्समेंट के बार्स डालेंगे ना सोलह एम एम के बार्स है ना, सोलह एम के बार्स, तो ये थोड़ा सा ना एक्सटेंड करना पड़ेगा ताकि आपका अच्छे से टाई भी हो जाए, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से स्ट्रेंथ भी मिल जाए और स्टेबिलिटी भी मिल जाए इसके साथ, ठीक है, सारे स्ट्रक्चर को। तो आप यहाँ से सिंपल ये नहीं छोड़ सकते कि यहाँ से बस यहाँ तक, आपको ऐसे छोड़ नहीं सकते, आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसे एक्सटेंड करना पड़ेगा थोड़ा सा, तो ठीक है, बस वही लेंथ आपको निकालने के लिए आपका ये एलडी का फॉर्मूला, डेवलपमेंट लेंथ का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्टी सेवन इंटू फाइव, ठीक है, diameter forty seven into diameter, तो फोर्टी सेवन इंटू सोलह हमने एम एम के बार्स दिए, तो सोलह एम एम बार्स, तो आप, आपकी आती है seven fifty two beyond the face of the stem. तो वही है कि बियॉन्ड द फेस, तो मतलब का कि यहाँ तक तो आपकी देखो टो की आपकी आ गई, ठीक है, जो आपके बार्स की डिस्टेंस निकालना था वो तो देखो वन जीरो एट जीरो ले लो, साइड में से आपका ये ऐसे कंक्रीट के जो डी इफेक्टिव ऐसे माइनस भी कर सकते हो। तो देखो अब उसके बाद आपको जो स्टेबलाइज करने के लिए, बांधने के लिए सारा सरिया आपको आगे फेस ऑफ द स्टेम से कितना आगे जाना है, सेवन फिफ्टी टू लिखा हुआ है, तो सेवन फिफ्टी टू एम एम आपको आगे जाना है, ठीक है। ये मैं आपको दिखाऊंगा रेनफोर्समेंट के सारे डिटेल्स में, ठीक है। तो यहाँ तक था आपका पूरा हमारा डिजाइन ऑफ टो। तो सेम टू सेम एग्जैक्ट आपका हील होगा, तो हील में हम जल्दी जल्दी कर पाएंगे। तो देखो अब आता है step ten, design of heel slab. तो सेम टू सेम करेंगे, बस थोड़ी सी चीजें ऐड होंगी, क्या होंगी अभी बताता हूँ। देखो इसमें पहले तो हमने क्या था, pressure due to self weight करा था, सिंपल सेल्फ वेट तो आपका वही सेम आएगा ten point five kilometre per metre square. लेकिन अब आपका सॉइल भी आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। आपको पता है जब हम ऊपर से सॉइल यहाँ पे लग रही है, बैकफिल तो यहाँ पे था ना, यहाँ पे कुछ था ही नहीं हमारा, तो बैकफिल यहाँ पे थी, तो उसके मुताबिक आपको निकालनी है। वो मैं आपको, आपको दिखाता हूँ डायग्राम वो वाला। तो देखो ये वाले डायग्राम की मैं बात कर रहा था, यहाँ पे मैंने बताया था ना ये सारा आपका ये डल रहा है, देखो ये बैकफिल ये सारी थी हमारी सॉइल थी, तो इसकी वजह से भी तो हमारा कुछ आएगा ना, हमारा यहाँ पे प्रेशर डलेगा, यहाँ पे तो कुछ था नहीं, तो यहाँ, यहाँ तो था, तो देख लेते हैं क्या डलेगा। देखो सॉइल का डलेगा एटीन इंटू क्या हाइट पे डलेगा, देखो यहाँ से लेंगे हम, यहाँ के बीच में से लेंगे, ठीक है, क्योंकि हम यहीं तक तो ले रहे हैं, तो यहाँ से बीच में तक लेंगे, पूरा नहीं ऊपर तक लेंगे, जैसे चार सौ तो कहाँ तक बढ़ती आएगी। देखो यहाँ से लेंगे हम zero point four by two plus four point five eight, तो यहाँ तक ही लेंगे ना, यहाँ तक, इससे नीचे हम जाएंगे नहीं, इसको हमने यहीं तक लिया था, तो देखो यहाँ तक का लेंगे तो four point five eight plus zero point four by divide by two, ये मीटर्स में है इसलिए मैंने फोर पॉइंट फाइव एट करा है। तो ऐसे आप करोगे तो देखो आपका सॉइल के अकॉर्डिंग क्या आएगा, देखो सॉइल का यूनिट वेट आपका एटीन होता है, तो eighty six kilometre per metre square. वैसे आपका सेल्फ वेट तो आपको पता ही है कैसे निकला था हमारा। तो आपका इसको अगर आप इसको ऐड करोगे तो आपका टोटल आएगा 96.5। तो देखो जैसे मैंने इसमें दिखा रखा है 96.5। अब आप इस चीज को भूल जाओ, इधर वाली सारी चीजों को भूल जाओ, अब आपको सिर्फ हील करना है। अब आप हील पे देखो तो 96.5 है आपका ऐसे आ गया, ठीक है। अब देखो 96.5, अब देखो मैं कह रहा हूँ सी से डी में चलना है, ठीक है, सी से डी। वर्टिकल स्टेम को तो हम बाद में करेंगे, वो हम अलग से डिजाइन करेंगे, उसकी हम बात नहीं करेंगे अभी। तो हम बी से सी में हम कुछ नहीं देखेंगे। तो अब देखते हैं सी से डी। तो सी से डी ये वाली चीज आती है। अब देखो सी से डी में क्या आएगा, देखो पी फोर आ गया। अब सी पे यहाँ पे क्या लग रहा है, पी फोर से ऐसे प्रेशर कम होता जा रहा है, ठीक है, ऐसे प्रेशर हमारा कम होता जा रहा है। तो देखो P four sixty five point five आ गया, देखो P four sixty five point five आ गया। अब आप पूछोगे कहाँ से आया, तो same as done in toe slab. तो टो स्लैब में हमने देखो कैसे करा था, तो वही वाला हमारा थंब रूल लगाकर Q max minus Q max minus Q minimum by B into distance from toe. अब यहाँ पे देखो डिस्टेंस फ्रॉम टो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो अब आपको हो जाएगा one zero eight zero plus four twenty, ठीक है ना, क्योंकि हम इस पॉइंट पे कर रहे हैं ना, हम कौन सा बीच में कहीं कर रहे हैं, हम इस पॉइंट पे कर रहे हैं, तो one zero eight zero plus four twenty, ठीक है। तो वही यहाँ पे आप अगर आप यहाँ पे ऐड करोगे तो सिंपल यहाँ पे देखो One zero eight zero plus four twenty यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। हम मीटर्स में करें तो one point zero eight plus zero point four two, ऐसे आप करोगे ना तो आपका आसानी से यहाँ पे पी फोर निकल आएगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। देखो थोड़ी सी वीडियो लंबी बन रही है क्योंकि मैं सारा कुछ एक ही वीडियो में कर रहा हूँ। अगर मैं पार्ट्स में कर रहा होता ना दस दस बारह बारह मिनट के, तो पांच छह पार्ट हो जाते हैं, पता नहीं आप कौन सा पार्ट पहले देखते हैं कौन सा बाद में, तो उससे सारा कुछ बेकार हो जाता है, ठीक है। तो मैंने एक ही वीडियो बना रहा हूँ, शायद सवा घंटे की बनेगी, डेढ़ घंटे की बनेगी, कोई बात नहीं, लेकिन एक ही वीडियो में आपको सारा क्वेश्चन मिल जाएगा। देखो आपका ऐसे पी फोर हो गया sixty five point five kilometre per metre square. तो वैसे ही अब दोबारा से आपका नेट प्रेशर डायग्राम बनाना है। देखो आप सिक्सटी फाइव पॉइंट फाइव है, देखो आप देखो ninety six point five इन दोनों से बड़ा है, है ना, तो अब ऐसे डाउनवर्ड लगेगा, डाउनवर्ड प्रेशर लगेगा, पहले अपवर्ड था अब डाउनवर्ड लगेगा, ठीक है। बस इसकी ये चीज जरूरत होती है हमें कि नेट हमारा नेट कहाँ पे लग रहा है, ठीक है, डाउनवर्ड लग रहा है, अपवर्ड लग रहा है, वो सारी चीजें देखेंगे क्योंकि इससे हमारे इन्फोर्समेंट निकलती है। तो इसमें मैं आपको चेक कराया तो देखो ninety six point five minus sixty five point five कितना आएगा आपका थर्टी वन, तो यहाँ से यहाँ तक ऐसे थर्टी वन से ऐसे बढ़ता जाएगा। तो देखो ninety six point five minus आपका मिनिमम क्या था थर्टीन था पी टू, तो एटी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। अब आपको इसके बीच में से आपको रेनफोर्समेंट निकालनी है सिंपली, जैसे हमने टो स्लैब में करा था। फिर मैं आपको हल्का हल्का दिखा देता हूँ कैसे करेंगे अब डिजाइन ऑफ हील स्लैब। तो देखो design shear force and moment at the rear face of stem, ठीक है, rear face of the stem. देखो टो आगे देखेगा, जो हमारा हील होती है वो पीछे से डालेगा, ठीक है। अगर हम पहले से ऐसे डाले तो अब इसके सामने थोड़ी डाल देंगे, ऐसे ऐसे टकराना थोड़ी हमें, ठीक है, मतलब ऐसे दिखाता हूँ आपको, देखो ऐसे टकराना थोड़ी हमें, तो हम इसके ऐसे पीछे डालेंगे, ठीक है। तो देखो तभी लिखा है rear face of the stem, तो आपको पता है व्यू भी कैसे निकलता है, एम यू भी कैसे निकलता है। व्यू एम यू हमने टो स्लैब में देख लिया, तो वैसे सेम फॉर्मूला डलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। व्यू एम यू ऐसे करा तो एम यू इसमें डाला तो सारी सेम वैल्यूज होंगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डी इफेक्टिव भी हमारा सेम रहेगा थ्री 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 सेवन, तो उससे आपका ए एस टी क्या निकलेगा nine ninety eight M M square per metre, ठीक है, पर मीटर आपका ऐसे निकलेगा। तो अब इसमें क्या होएगा, देखो अब सिंपल आपको सेम फिल करना है। देखो टेकिंग सिक्सटीन एम एम बार्स, आप ट्वेंटी भी ले सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो सिक्सटीन एम एम बार्स आपने ऐसे लिया, तो देखो two zero one eight two thousand by nine ninety eight जो हमारा निकला, तो स्पेसिंग अब दो सौ आ गई, ठीक है। अब आपकी दो सौ आ गई, पहले शायद टू सेवेंटी फाइव आई थी, तो देखो अब दो सौ आपकी ऐसे आ गई, तो provide sixteen M M bars at two hundred M M centre to centre, ठीक है। ये आपको जैसे समझ आ गया, तो मैंने टो में करा दिया, तो मैं यहाँ पे टाइम वेस्ट क्यों करूँ, ठीक है। अब आपको सब पता है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए था कि सॉइल का वेट डालना, तो वो हमने ऐड कर लिया। तो देखो अब डिस्ट्रीब्यूशन स्टील, तो मैंने यहाँ पे सीधा लिखा है provide ten M M distributors at one fifty M M centre to centre. ये मैंने इसलिए डाला है क्योंकि आपको पता है हमने टो स्लैब में कर लिया। तो देखो टो स्लैब पे आपने अच्छे से कर लिया, डिस्ट्रीब्यूशन स्टील तो सेम ही होएगा, बी भी डी भी सेम है, तो टेकिंग टेन एम एम बार तो सारा कुछ सेम आएगा, तो मैंने इसलिए सीधा लिख दिया provide ten M M distributors at one fifty M M centre to centre. अब ऐसे लिख दिया। अब देखो जैसे हमने उसमें डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड करी थी, अब इसमें भी थोड़ी सी करेंगे, लेकिन अब इसमें one point three into L D हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमने एक बार एल डी हमने प्रोवाइड कर दिया, अब एल डी तो हमने एक बार प्रोवाइड कर दिया, अब उसकी और एक्सटेंड करनी है पीछे से, ठीक है। तो उसका क्या फॉर्मूला होता है हमारा one point three into L D, क्या लिखा हुआ है, also the bar should extend at least by distance of 1.3 into L D. तो 1.3 इंटू एल डी, एल डी हमारा 47 क्या होता है, एल डी का फॉर्मूला 47 इंटू डायमीटर 5, तो 16 एम बार से हमने लिए थे, तो यहाँ पे 978 लिखा है beyond the rear face of the stem. तो हमने वो फ्रंट पे प्रोवाइड कर दिया, तो आपका ऐसे रियर आएगा, ठीक है, ऐसे आपका ऐसे पीछे को आ जाएगा, ठीक है, आपकी ये चीज आ जाएगी, यहाँ पे आपका ये खत्म होता है, ठीक है। डिजाइन ऑफ हील स्लैब भी अब आपका खत्म हो गया, अब सिर्फ क्या रहता है डिजाइन ऑफ वर्टिकल स्लैब, तो सॉरी वर्टिकल स्टेम, तो अभी वो कर लेते हैं। तो देखो अब आता है आपका step 11 design of vertical stem, तो बस खत्म ही होने वाला है, तकरीबन 10 मिनट का रह गया। तो देखो अब वर्टिकल स्टेम में देखो ना ही ऊपर से कोई लोड लग रहा है ना कुछ है, अब इसमें थोड़ा सा बदल जाएगा। क्या, अज्यूम ट्वेंटी एम बार्स, मैंने ट्वेंटी एम ले लिया क्योंकि यार वर्टिकल स्टेम पे ज्यादा लोड लगता है, ठीक है, तो मैंने ट्वेंटी एम बार्स ले लिया and clear cover of fifty M. तो वैसे हमारा fifty minus twenty by radius आ जाएगा, ट्वेंटी बाई टेन, तो फोर ट्वेंटी तो उसकी थी हमारी डेप्थ, तो डी इफेक्टिव क्या आएगा थ्री सिक्सटी एम एम आ गया, ठीक है, आपके डी इफेक्टिव यहाँ पे थ्री सिक्सटी एम एम आ गया। अब देखो force due to active earth pressure कैसे, तो देखो ये आ गया। देखो अब पहले भी हमने निकाला हुआ है force due to active earth pressure, तो तब हमने नीचे के लिए निकाला था, ठीक है, हमने स्टेबलाइज करने के लिए निकाला था। हम सिंपल स्टेम के लिए निकालते हैं। स्टेम के लिए देखो ऊपर से बैकफिल जो हमारी एंगल पे आ रही है फिफ्टीन डिग्री में, उसको भी ऐड करेंगे ना। देखो अब इसमें देखो ऊपर से तो कुछ लोड आ नहीं रहा, यहाँ से आ रहा है, लेकिन यहाँ से ऐसे टेढ़ा आ रहा है, ठीक है, यहाँ से टेढ़ा आ रहा है, तो हम हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ही सिंपल लेंगे, हम वर्टिकल मतलब ऐसे टेढ़ा नहीं लेंगे, ना ही हम वर्टिकल लेंगे, ठीक है, हम लेंगे हॉरिजॉन्टल, ठीक है। हॉरिजॉन्टल से कितनी फोर्स लगेगी उसके मुताबिक हम ये डिजाइन करेंगे हमारी वर्टिकल स्टेम, ठीक है। अब आपको ये तो समझ आ गया ना। देखो अब अभी मैंने आपको बताया था P S to K A gamma S, ठीक है, एच डबल डैश, ठीक है, एच ये सारे आप अलग अलग करते रहना, तो मैंने डबल डैश कर दिया स्क्वायर बाय टू। अब यहाँ पे डबल डैश क्या आएगा, देखो height of stem plus zero point four जो हमारी बैकफिल का था, ठीक है, और ये हमारी जीरो पॉइंट जो हमारी सॉरी फोर पॉइंट फाइव एट तो हमारी एच की स्टेम थी। देखो four point five eight plus zero point four आपका क्या आ गया फोर पॉइंट नाइन एट मीटर्स, ठीक है। सिंपल आप इसमें वैल्यू डालोगे आपको पता ही हम शुरू से करते आ रहे हैं, स्टेप थ्री से करते आ रहे हैं। देखो पी ए हमारा क्या आएगा one two five point two two kilometre per metre, ठीक है, ये आपको अच्छे समझ आ गया। तो प्रेशर आपको आएगा, मैंने कहा था हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लेना, तो पी ए कॉस डेल्टा आ जाएगा, डेल्टा हमारा देखो फिफ्टीन डिग्री आ जाएगा, तो उससे आपका क्या आएगा one twenty point nine five kilometre per metre, ठीक है। अब देखो अब इसमें शियर फोर्स वगैरह अगर आप निकालना चाहते हो निकाल सकते हो, वैसे कोई इसमें ज्यादा जरूरी नहीं है। देखो आप सीधा बेंडिंग मोमेंट, मैं कह रहा हूँ आप शियर फोर्स भी निकाल ही लेना, सेम निकलेगी। तो देखो बेंडिंग मोमेंट आपका क्या आएगा, देखो M U equal to one point five into P A cos delta into H by three. अब आप कहोगे सर आपने ये कहाँ से ले लिया, तो अभी हमने ये भी करा हुआ है, कहाँ पे करा हुआ है वो भी दिखाता हूँ आपको। तो देखो हमने करा था स्टेप फाइव में करा था चेक फॉर स्टेबिलिटी में, जब हम आते हैं F O S against overturning, तो ओवरटर्निंग में हमने निकाला overturning moment P A cos delta H dash by three, तो वही चीज है हमारी, एच डबल डैश आना चाहिए था वैसे तो यहाँ पे, ठीक है, H double dash by three, ठीक है। डिजाइन करना है हमने तो वन पॉइंट फाइव इंटू कर दिया, ठीक है। आपको समझ आ गया हमने कहाँ से लिया, इसलिए मैंने ब्लू नहीं करा, मैंने उसको ब्लू कर दिया था क्योंकि वो हम थंब रूल पहले हो चुका है, तो इसलिए इसको ब्लैक नहीं करा। तो one point five into one twenty point nine five, तो हमने जो यहाँ पे अभी निकाला था One twenty point nine five into four point nine eight divide by three. तो इससे आपकी मूवमेंट निकलती है two hundred point seven eight kilometre per metre. ठीक है, इससे आपकी मूवमेंट निकल गई। अब इससे हम दोबारा से रेनफोर्समेंट निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे देखो, तो आपकी ऐसे मूवमेंट आ गई two hundred point seven eight kilometre metre per metre. ठीक है, तो मूवमेंट आपकी ऐसे आ गई, तो आपने इसमें वैल्यूज डाली सिंपल, वही एफ वाई हमारी यहाँ पे क्या आएगी four one five, A S T आपको निकालना है four one five, A S T निकालना है, एफ सी की आपका ट्वेंटी, बी आपका थाउजेंड, तो डी हमारे यहाँ पे थ्री सिक्सटी निकला था। इस बार थ्री थ्री सेवन है, थ्री सिक्सटी है, तो उससे आपका देखो ए एस टी आएगा वन सेवन वन सेवन, ठीक है, सतारह सौ सतारह एम एम स्क्वायर पर मीटर। तो आपका ए एस टी निकल गया, तो सिंपल आप तो आपको पता ही है। फिर सिक्सटीन एम एम बार स्पेसिंग आपकी आई थी ए फाइव इंटू मतलब ए डायमीटर, जो डायमीटर ऑफ स्टील था ना रेनफोर्समेंट उसका, into B by A S T, तो आपका दो सौ एक into thousand by one seven one seven equal to one one seven आता है। तो उससे मैंने स्पेसिंग ले ली वन वन फाइव एम एम। ठीक है, ये जल्दी जल्दी इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि ये टो था बस, मतलब तीनों में कोई भी चीज कर लो। पहले अगर मैं वर्टिकल स्टेम भी कर लेता पहले, तो मैं फिर बाकी चीजें जल्दी जल्दी कराता, टो जल्दी कराता, आपका हील जल्दी कराता, तो वो आप पर है। ठीक है, मतलब मुझे समझाने में ये है कि जो समझाने वाला पार्ट था वो हो गया, तो सिर्फ लिखा हुआ अगर आप खुद भी देखोगे आपको पता है। अगर आप ये चीजें कर रहे हो ना, पढ़ रहे हो, तो मेरे ख्याल से आपको ये बेसिक चीजें आती होंगी। तो देखो स्पेसिंग आपकी आ गई वन वन फाइव एम एम। तो अब आता है देखो provide sixteen M bar at one one five M M centre to centre. ठीक है, ये चीज अब यहाँ पे आपका सारा खत्म होता है। ठीक है, सिर्फ दो चीजें रहेगी, कौन सी रहेगी वो भी आपको दिखाता हूँ। तो अब आपका आता है स्टेप ट्वेल्व, कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट। तो देखो अब इसका क्या मतलब होता है, देखो अब इसका क्या मतलब होता है कि अब देखो ऐसे एक पॉइंट होता है, अगर आप लोग देखो, अगर आपने शेयर फोर्स डायग्राम बनाए हुए हैं बेंडिंग मोमेंट, तो आपको पता ही, जैसे अब मैं कहता हूँ एक बीम कहता हूँ, देखो उसमें एक ऐसे भी आया था कभी कभी, तो मतलब इस पॉइंट पे हम कहते हैं बेंडिंग मोमेंट जीरो है, तो शेयर फोर्स जीरो है, बेंडिंग मोमेंट वो कुछ इस तरह बनता है, तो वो ऐसे जीरो है। तो लेकिन वहां पे भी हमें प्रोवाइड करना पड़ेगा रिटेनिंग वॉल्स में, क्योंकि हम कहीं पे भी हम वो नहीं कर सकते, कहीं पे भी हम छोड़ नहीं सकते ये चीजें। ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट। तो वहां पे हम थोड़ी सी रेनफोर्समेंट तो प्रोवाइड करेंगे, इसलिए हमारे रेजिस्ट फ्लेक्सुरल स्ट्रेस करने के लिए। ठीक है, अगर आपको यहाँ पे जरूरत है, अगर आपको एक पूरा वर्ड सुनना है, तो फ्लेक्सुरल स्ट्रेस को रेजिस्ट करने के लिए हम कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। ऑल्टरनेट बार्स कह लो एक तरह के, बस एक ऐसे वर्ड है कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट, आपको I S code में मिल जाएगा। तो देखो अब उसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो उसका थंब रूल क्या होता है, देखो ये ए एस टी वाई हमारा होता है कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट, मतलब कि इसका एरिया निकालना होता है रेनफोर्समेंट का, उसके मुताबिक आप कितने बार्स उसमें ऐड कर सकते हो वो आप पर है, ऑल्टरनेट बार्स वगैरह कुछ भी आप ऐड कर सकते हो। तो उसमें क्या होता है, देखो divide by A S T equal to Y cube by H cube into D by D Y. ठीक है, आप देखो इसमें क्या होता है, देखो ये कहाँ पे प्रोवाइड करा जाता है, अब मैं बताता हूँ। देखो हिट एंड ट्रायल मेथड से ना बहुत दो से तीन बार स्टेप करना पड़ता है कि कहाँ पे प्रोवाइड करने होते हैं, लेकिन उसमें से ना हर एक बार यही पता चलता है, मैंने इतने क्वेश्चन देख लिए कि अप्रॉक्स करना पड़ता है हाफ हाइट में। ठीक है, तो वर्टिकल स्टेम की अप्रॉक्स करना पड़ता है। तो फोर फाइव एट जीरो का अगर आप डिवाइड बाय टू करोगे ना तो आपको टू पॉइंट टू कुछ आता है, टू पॉइंट टू वगैरह। तो मैंने अप्रॉक्स करना तो टू पॉइंट थ्री ले लिया, ठीक है, थोड़ा सा ज्यादा ले लो, ठीक है, बेटर रहेगा। तो देखो टू पॉइंट थ्री मीटर हमने ऊपर को उठते हैं तब आपका यहाँ पे आता है एट एच बाई टू, ठीक है, अप्रॉक्स टू पॉइंट थ्री कह लो आप, टू पॉइंट फाइव भी आप ऊपर को जा सकते हो, आपकी मर्जी है। ठीक है, above the bottom the stem slab, ठीक है, तो वही है कि स्टेम जहाँ पे स्लैब है ना, तो यहाँ से ऐसे उठना, मतलब कि अब आपको पता चलता है कि यहाँ तक कहीं, कहीं यहाँ पे आपका है, ठीक है। तो देखो अब A S T Y divide by one seven one seven equal two point three का क्यूब बाई एच का cube into four twenty by D, D Y हमारा गया थ्री सिक्सटी आ जाएगा डी इफेक्टिव। तो ए एस टी वाई हमारा two eighty seven M M square आ गया। Hence curtail alternate bars at this section. तो कर्टेल मतलब यहाँ पे प्रोवाइड कर दो ऑल्टरनेट बार्स। देखो अब हम कहते हैं कि कभी कभी ना पूछ लेते हैं कि यार यहाँ से जैसे समझो अब यहाँ पे हमारे बार्स है, कि अब मैं यार यहाँ ये डायग्राम नहीं खराब करना चाहता, तो देखो अब आप ये चीज है, ठीक है। वो कहते हैं कभी कभी यहाँ पे तो हमने यहाँ पे कर दिया, अब कहाँ तक करनी है ये तो बताओ ना कि हमने कहाँ तक हमने ऐड करना है। तो मतलब कि जैसे ये लेंथ बता दो कि कितनी है, ठीक है। यहाँ से हमने शुरू करा तो यहाँ तक ये क्या लेंथ है, तो वो लेंथ का देखो फॉर्मूला क्या होता है, देखो ट्वेल्व इंटू में क्या हो जाएगा हमारा डायमीटर, ठीक है, ट्वेल्व इंटू डायमीटर हमारा हो जाएगा। देखो ट्वेल्व इंटू अगर आप सोलह करोगे, ठीक है, तो हमने कितने का लिया था, सोलह का लिया था, तो अगर आप सोलह लोगे तो ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन का अगर आप करोगे तो आपका क्या आता है वन नाइनटी टू एम एम। तो मतलब इससे पता चलता है कि वन नाइनटी टू एम एम की आप लंबाई में आप कर्टेलमेंट ऑफ एनफोर्समेंट दे दोगे, ठीक है। ये सिर्फ वर्टिकल इसमें देना है, वर्टिकल स्टेम में देना, और कहीं में दे देना, हम स्टेम में कर रहे हैं ये स्टेप ट्वेल्व और स्टेप थर्टीन, ठीक है। अब देखो स्टेप थर्टीन क्या है, अब मैं कहता हूँ कि टेम्परेचर एंड श्रिंकेज एनफोर्समेंट भी प्रोवाइड करनी है। देखो ये आपने अभी तक कहीं भी प्रोवाइड नहीं करोगे, इसमें क्यों करनी है, देखो जो हमारी रिटेनिंग वॉल्स होती है वो यार कोई भी टेम्परेचर हो सकता है, बाहर अलग हो सकता है, अंदर अलग हो सकता है, तो उससे हमारी छेड़छाड़ हो सकती है कि हमारी एनफोर्समेंट कभी ज्यादा हो जाए, कभी श्रिंक हो जाए, कभी हमारी एक्सपेंशन हो जाए, तो वो हमारे टेम्परेचर श्रिंक एनफोर्समेंट हमें थोड़ी सी प्रोवाइड करनी पड़ती है स्टेम में, ठीक है। देखो अब ये वाले में कहते हैं यार यहाँ पे फोर्टी डिग्री है, लेकिन यहाँ पे हमारा ट्वेंटी डिग्री चल रहा है, या फिर यहाँ पे हमारा हंड्रेड हो गया, यहाँ पे ट्वेंटी चल रहा है, तो माइनस में अगर हो रहा है, देखो उसके लिए हमें टेम्परेचर श्रिंकेज एनफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ता है। तो उसका देखो फॉर्मूला क्या होता है, मिनिमम स्टील क्या हो गया zero point zero zero one two, वही आपका बारह परसेंट, ठीक है, बारह percent sorry zero point one two percent होता है। इंटू में देखो बी डी, ठीक है, बी डी अब आपका देखो डी हमारे यहाँ पे देखो पूरी हाइट आएगी फोर पॉइंट फाइव एट आएगी, डी हमारे कोई इफेक्टिव डेप्थ नहीं है, डी हमारे फोर पॉइंट फाइव एट हाइट आएगी। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हाइट, ठीक है, हाइट आपकी बी थाउजेंड, और आपको ये इसका एवरेज ले रहा है क्योंकि ऐसे ऐसे जा रहा है ना हम, है ना, ऐसे कम होता जा रहा है, तो हमने इसकी एवरेज ले ली, तो four twenty plus two hundred by two, इसकी अगर आपने एवरेज ली तो आपका क्या मिनिमम स्टील आया था one seven zero four M M square. देखो अब इसको आप क्या कर सकते हो, number of eight M M bars, अब इसमें नंबर ऑफ बार्स निकालने हैं, ठीक है, कभी कभी कोई नहीं भी निकालता लेकिन मैंने निकाले हैं, तो number of eight M M bars आपकी क्या होती है one seven zero four by fifty point two four, ये हमारा क्या होता है ए एट एम एम बार्स का एरिया है, ठीक है, फिफ्टी पॉइंट टू फोर, तो इज इक्वल टू देखो ये अप्रॉक्स हमारे थर्टी टू बार्स आए थे, तो मैंने सोलह सोलह प्रोवाइड कर दिया, आप दस दस भी प्रोवाइड कर सकते हो, मतलब बत्तीस बार आया तो आपकी मर्जी, आप कैसे भी ले सकते हो। देखो मैंने कैसे कर दिया, provide sixteen bar at the expose face at three twenty M centre centre, provide sixteen bar और on the inner face at four fifty M centre centre. तो देखो एक्सपोज फेस था तो मैंने हमारी जो स्पेसिंग है वो कम पास पास कर दी, और जो हमारा इनर फेस है जहाँ पे हमारे शायद ना पड़े ज्यादा फर्क, तो मैंने वहां पे four fifty M M centre centre कर दी, ठीक है। देखो यहाँ पे तो आपका अच्छे से वर्टिकल स्टेम हो गया, पूरा क्वेश्चन हो गया, लेकिन मैं आपको वर्टिकल मतलब सॉरी आपको रेनफोर्समेंट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ ताकि आपको अच्छे से सब कुछ क्लियर हो जाए। तो देखो ये आ गया हमारा पूरा रेनफोर्समेंट डिटेल्स, ठीक है। अब आप अच्छे से देख सकते हो कि कैसे हमारे एक रेनफोर्स डायग्राम पूरा ये बनता है किस चीज का, रिटेनिंग वॉल का, cantilever retaining wall का। तो देख सकते हैं आप अच्छे से पॉज करके वीडियो को देखो, मैं थोड़ा सा समझाऊंगा, ज्यादा नहीं, सिर्फ मैं आपको दो चीजें दिखाना चाहता हूँ। क्या चीजें, तो देखो हमने ये 980 mm और ये सारी डायमेंशन mm है, तो मैंने कहीं पे भी mm नहीं लिखा, तो मैं यहाँ पे ले देता हूँ। डायमेंशन हमारी क्या है, सारी डायमेंशन हमारी mm में है, ठीक है, एम ये mm में सारी हमारी डायमेंशन है। तो ये सारा जैसे 200 mm हो गया, ये three eight double zero M हो गया, one two double zero M M, ये सारी चीजें हमने रिइंफोर्समेंट डाल दी। अब देखो अब मैं सिर्फ आपको दो चीजें दिखाना चाहता हूँ इसमें, बाकी आप वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हैं कौन से कौन से हमने कहाँ कहाँ लिए थे। तो देखो मैं क्या चीजें दिखाना चाहता हूँ, नाइन एट्टी और सेवन फिफ्टी टू। देखो अभी क्या दिखाता हूँ मैं। तो देखो सबसे पहले हम कर लेते हैं टो की बात। तो टो में हमने क्या प्रोवाइड करा था, seven fifty two development length हमें प्रोवाइड करी थी। मैंने कहा था कि ये ऐसे एक्सटेंड करनी होती है वर्टिकल स्टेम से। तो देखो अब सेवन फिफ्टी टू हमने यहाँ पे देखो यहाँ तक तो हमारा पूरा टो था, ठीक है, यहाँ तक ये देखो अब ये यहाँ तक था हमारा टो, लेकिन हमने सेवन फिफ्टी टू एम हमने आगे एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। ये देखो तो इसमें देखो आप ऐसे सेवन फिफ्टी टू एम हमारी ऐसे एक्सटेंड होगी, ठीक है। बस ये चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगी हमने क्यों प्रोवाइड करा। देखो ऐसे देखो ये भी नीचे, ये भी रेनफोर्समेंट यहाँ पे, यहाँ पे भी रेनफोर्समेंट, तो ऐसे ना अच्छे स्टेबलाइज हो जाता है, ठीक है, अच्छे से पकड़ मिल जाती है स्टील्स को अपने आसपास के लिए। देखो ऐसे सेवन फिफ्टी टू आपकी ऐसे होगी, ठीक है, ये तो आपका सेवन फिफ्टी टू हो गया, ठीक है। अब आप आते हैं हील में, तो देखो हील में आपका नाइन सेवेंटी एट एम एम था beyond the rear face of stem. देखो नाइन सेवेंटी एट की जगह मैंने नाइन एटी लिख लिया, आप नाइन सेवेंटी एट भी लिख सकते हैं तो गलत नहीं होता। तो यहाँ पे नाइन एटी हमने एम एम कर दिया, तो यहाँ से भी देखो यहाँ से इस तरफ को आ गया, ठीक है, तो वो इसको इस तरफ से आया था, ये फ्रंट में आ गया तो वो बैक में आ गया, ठीक है। अब आप ऐसे ये आपने सामने कर दोगे तो आपका लगेगा ही नहीं ना, तो आपको ना ही यहाँ से यहाँ तक तो नहीं, तो ये बीच में से कहीं क्लैश ऐसे ऐसे कर रहे होते, ठीक है। तो ये आपको ये चीज बतानी थी मुझे कि आपको नाइन एटी एम हमने यहाँ पे ऐसे एक्सटेंड करा, ये सेवन फिफ्टी टू है हमने ऐसे एक्सटेंड करा। और एक चीज बता दो, देखो शियर की में आप कैसे जो हमारे वर्टिकल ऐसे बार्स डलेंगे ना, जो वर्टिकल, ठीक है, ये हमारे शियर की में ऐसे बेंड हो जाएंगे। ये मैंने आपको शियर की में जब हमने जूम करी थी मैंने आपको दिखा दिया था वहां पे भी कि हमारे ऐसे बार एक्सटेंड वो होते हैं, हमारे बेंड हो जाते हैं, ठीक है, ऐसे आके यहाँ से ऐसे बेंड होंगे नाइन्टी डिग्री पे, ठीक है। सारे ऐसे हमारे बार जो भी हमारे ऐसे ऐसे डलेंगे ना, आप एक एक बार तो नहीं दिखा सकता, तो सारे बार हमारे ऐसे डलेंगे तो, तो हमारे पूरा अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा पूरा हमारे रेनफोर्समेंट डिटेल जो अभी तक हमने डेढ़ घंटे में करी है, शायद डेढ़ घंटे ही लगा होगा, तो डेढ़ घंटे में जो हमने करी है तो आपका पूरा बस इस पे डिपेंड करता है। देखो ये हमारा ठीक है, दो पार्ट में देखो स्टेबलाइज करने में शायद ज्यादा टाइम लग गया था क्योंकि वो ज्यादा मेन था कि वहीं तक मोस्टली क्वेश्चन आता है। तो अगर आपको पूरा डिजाइन का भी क्वेश्चन आता है तो आप आराम से कर सकते हैं। तो देखो ये था आज का हमारा topic design of retaining walls cantilever. देखो कैंटिलीवर हो गया, अब काउंटर फोर्ट भी करेंगे, ठीक है। तो इसको वीडियो बनाने में थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग जाता है क्योंकि बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मुझे गैदर करनी पड़ती है, तीन चार बुक्स मैं देखता हूँ, उसमें से सारे थंब रूल्स बनाता हूँ, तो वही होता है हमारा डिजाइन ऑफ रिटेनिंग वॉल। बहुत ही मुश्किल से होता है और इसको सॉल्व करना बहुत ही ईजी है अगर आपको सारे थंब रूल्स याद हो गए। तो देखो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, देखो थोड़ी सी वीडियो लंबी बन चुकी है, अगर मैं पार्ट्स में करता तो शायद मुझे व्यूज भी ज़्यादा मिल जाते, सब्सक्राइबर ज़्यादा मिल जाते, पर वो मुझे चाहिए ही नहीं, क्योंकि मुझे ये है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आप तक पहुंचे और आपके अच्छे कमेंट जो अगर आप लिखोगे, थैंक यू लिखोगे, फिर बहुत अच्छे समझाया आपने, तो वही मेरे लिए बहुत है। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और माई चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.